हेलो दोस्तों, नमस्ते भाई, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग मेरे प्यारे बच्चों? हैं भाई, कैसा महसूस कर रहे हैं? क्या आप सब लोग स्वस्थ हैं, ठीक है, जिंदा हैं, किसी को सांस की कोई समस्या तो नहीं? अच्छा भैया, जयंत कुमार कह रहे हैं पागल हो क्या, सभी तरह मैसेज क्यों करते हो? बालक हैं बेटा, कमेंट सेक्शन सभी के लिए ओपन है, कमेंट करने दीजिए, कोई बात नहीं। तो बच्चों आप सुबह सुबह दस बजे आ जाते हो, मैं भी आ जाता हूं मुंह उठा के आपको पढ़ाने के लिए। और हमारी कंसेप्ट किंग सीरीज एक चल रही है जिसमें मैं आपको डेली कुछ ऐसे कंसेप्ट उन पे दबा के प्रैक्टिस करवाता हूं। फिर मैं क्लास के एंड में आपको स्टाम्प पेपर में मोहर लगा के भी देता हूं कि अब इसके बाद आप जीवन में कभी भी इस टाइप के सवालों में नहीं अटकोगे। सवाल मैं आपको जो प्रैक्टिस करवाता हूं वो लेटेस्ट बताता हूं, कंसेप्ट में आपको सबसे ज्यादा जाबड़ और ताबड़ तोड़ बताता हूं, जिससे हर एक बच्चे को समझ में आ पाए। आपका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है, प्यारे प्यारे आप कमेंट करते हो, मैं पढ़ता हूं, मुझे बहुत ही मजा आता है। तो अगर आप इस तरीके से पढ़ते रहोगे तो एग्जाम तक आपकी अच्छी खासी तैयारी हो जाएगी और अपना आप पे कॉन्फिडेंस महसूस करोगे आप। जैसे कल मैंने आपको simple interest साधारण ब्याज पढ़ाया था, मैंने आज उसको आपके चार टाइप समझाए थे। और आज की क्लास में बच्चों हम Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ेंगे। Compound Interest बच्चों को लगता है कि बहुत ही भयंकर टॉपिक है, बहुत कैलकुलेटिव है, हमसे नहीं होगा, इतना ज्यादा इसमें ध्यान रखना पड़ता है। देखो Compound Interest में 50% से ज्यादा क्वेश्चन जो होते हैं वो स्टैंडर्ड परसेंटेज पे आते हैं। स्टैंडर्ड परसेंटेज 5, 10, 15, 20, 25, 30। अगर आप इस स्टैंडर्ड परसेंटेज को ढंग से समझ लो और इसके स्टैंडर्ड डाटा को याद कर लो तो आपके Compound Interest का आधे से ज्यादा काम वही आसान हो जाता है। आपको कुछ भी एक्स्ट्रा सीखने की जरूरत नहीं पड़ती। और TCS के आने के बाद तो 70% क्वेश्चन केवल इन्हीं स्टैंडर्ड परसेंटेज से आते हैं। बस आपको थोड़ा ध्यान से चीजों को समझना होता है, ठीक है प्यारे भाई। और मैं Compound Interest जैसा पढ़ाता हूं, जिस तरीके से मैं उसको अरेंज करके समझाता हूं, बच्चे का एकदम आत्मा खुश हो जाती है। तो आज की क्लास में भी मेरे प्यारे भाई हम Compound Interest के कंसेप्ट को समझेंगे बड़े प्यार से, ठीक है ना। आप एंड तक बने रहें, अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करें, ठीक है प्यारे भाई। शुरू करते हैं आज की कहानी को। एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दो सभी के साथ, जिससे सब पढ़ने के लिए आ पाए, ठीक है जी। शुरू करेंगे मेरे प्यारे भाई। मैंने सीआरपीएफ के भी क्वेश्चन लिए हैं, सीजीएल के भी क्वेश्चन लिए, 2022 के chsl के भी हैं और आईसीआर के भी क्वेश्चन है। मजेदार मेरे दोस्तों, ध्यान से सुनेगा। एक्चुअली Compound Interest या चक्रवृद्धि ब्याज कुछ नया है ही नहीं। Compound interest is nothing but successive percentage increase. एक धनराशि को, किसी प्रिंसिपल को लगातार किसी परसेंटेज से सक्सेसिवली इंक्रीज करते जाना ही जो नेट चेंज आता है एक पर प्रिंसिपल को, एक धनराशि को आप किसी परसेंटेज या फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट से लगातार सक्सेसिवली बढ़ाते जा रहे हो, तो जो नेट चेंज आता है मेरे प्यारे भाई, हम उसी को कहते हैं Compound Interest. तो Compound Interest में जनरली जो सवाल आते हैं दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए आते हैं मेरे प्यारे भाई। सुनिएगा, कंसेप्ट नंबर वन, अगर ब्याज की दर पहले साल में और दूसरे साइकिल में, इस साइकिल शब्द का क्या इस्तेमाल मतलब है? साइकिल शब्द मतलब Compound Interest को आप वार्षिक भी संयोजित कर सकते हो, अर्धवार्षिक भी संयोजित कर सकते हो, क्वार्टरली भी संयोजित करते हो। मैं आपको हर बात का मतलब समझाऊंगा मेरे दोस्तों। अगर पहली साइकिल में ब्याज एक्स परसेंट है, दूसरी साइकिल में ब्याज वाई परसेंट है, तो जो Compound Interest आपको मिलेगा बच्चों वो एक्स और वाई का सक्सेसिव मिलेगा, X plus Y plus X Y upon hundred percent. ये फॉर्मूला आप जानते हैं, आप बोलोगे हाँ जी सर जानते हैं। यदि ब्याज की दर दोनों साल सेम है, पहले साल भी आर परसेंट है, दूसरे साल भी आर प्रतिशत है, तो भाई एक्स की जगह आर रखेंगे, वाई की जगह आर रखेंगे, तो ब्याज कितना मिलेगा? आर प्लस आर का successive, R plus R plus R गुणा आर बटे सौ। तो ये हो जाएगा मेरे प्यारे भाई R plus R two R plus R square बटे सौ परसेंट। ये दो साल का मेरे प्यारे बच्चों Compound Interest होगा अगर ब्याज की दर हर साल सेम है। ये बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर मैं बात करूं मेरे प्यारे बच्चों simple interest की, simple interest तो सिंपल होता है, simple interest is very simple, simple interest हर साल बराबर बराबर होता है। अगर ब्याज की दर पहले साल भी आर परसेंट है, दूसरे साल भी आर परसेंट है, तो दो साल में आपको simple interest कितना मिलेगा? टू आर परसेंट। तो दो साल का बच्चों एक Compound Interest है, ये दो साल का simple interest. अभी आपको मजाक लग रहा होगा ना, बहुत उड़ रहे हो, अभी सवाल फेंक के मारूंगा ना सारे जमीन पे गिरोगे। तो अगर मैं आपसे दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस पूछूं मेरे प्यारे भाई, दो साल के चक्रवृद्धि ब्याज और दो साल के साधारण ब्याज का डिफरेंस, भाई इसमें से इसको घटाएंगे तो टू आर कट जाएगा, डिफरेंस कितना आएगा? आर स्क्वायर बाई हंड्रेड परसेंट दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस होता है मेरे प्यारे बच्चों। बोलो बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर, ये तो बड़ी बेसिक सी बात है, इसको हम जानते हैं पैदा होने से पहले से। आगे बताइए, अगर हम आगे की बात करें मेरे प्यारे भाई तो ध्यान से सुनिएगा। मैंने अभी आपको समझाया कि इस, ये, ये जो, ये जो मैं आपको स्लाइड दिखा रहा हूं ना, इतना बेहतरीन तरीके से जो लिखा हुआ है, ये इसी बुक में लिखा हुआ है, Maths Concept King है भाई। आप कंसेप्ट किंग का वीडियोग्राफी यहां पे देख रहे हो, ये इसकी प्रिंटोग्राफी है, समझ आया कि नहीं? तो ये सारे जो है इसी बुक की स्लाइड है मेरे प्यारे भाई, बहुत अच्छे से इसमें अरेंज करके लिखा है। आपको ये बुक मिल जाएगी फ्लिपकार्ट पे, जिनका बेसिक बिल्कुल हिला हुआ है वो इस बुक से बेसिक को पढ़ सकते हैं मेरे दोस्तों।
ठीक है भाई, चलेगा। मैंने बोला मेरे प्यारे भाई कि पांच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, ठीक है जी, ये स्टैंडर्ड रेट है, इन्हीं पे पेपर पे सवाल सबसे ज्यादा पूछा जाता है। अगर इन्हीं को दिमाग में बिठा लिया जाए तो जीवन की आधी समस्या खत्म हो जाए मेरे प्यारे भाई। यहां पे मैंने लिखा है रेट, ब्याज की दर आर परसेंट, ठीक है बच्चों, आप बोलोगे हाँ जी सर। बच्चा पार्टी ये है दो साल का Compound Interest, जो कि क्या होगा two R plus R square upon hundred percent. ये है दो साल के सीआई और एसआई का डिफरेंस, तो ये आपको ध्यान रखना है, भूलना बिल्कुल नहीं है। अगर ब्याज की दर पांच परसेंट है तो दो साल का सीआई क्या होगा, पांच, यहां पे रखेंगे भाई पांच पांच का सक्सेसिव ten point two five percent, दस दशमलव दो पांच परसेंट। अगर ब्याज की दर मेरे दोस्तों पांच परसेंट है तो दो साल के सीआई एसआई का डिफरेंस क्या होगा, पांच स्क्वायर बटे सौ। भाई ये डिफरेंस कैसे निकलेगा, R square upon hundred percent करके, तो पांच का स्क्वायर पच्चीस बटे सौ यानी कि पॉइंट दो पांच परसेंट। ये दो साल के सीआई और दो साल के एसआई का डिफरेंस होगा। अरे समझे कि नहीं बच्चा पार्टी, सबसे इंपॉर्टेंट दस, पेपर में सबसे ज्यादा सवाल भी दस पर ही बनते हैं। अगर ब्याज की दर टेन परसेंट है तो दो साल का सीआई क्या होगा, दस और दस का सक्सेसिव बच्चों इक्कीस परसेंट। क्लियर है, आप बोलोगे हाँ जी सर। और दो साल की सीआई एसआई का डिफरेंस क्या आएगा, दस स्क्वायर बटे सौ, सौ बटे सौ, वन परसेंट। अगर ब्याज की दर फिफ्टीन परसेंट है, पंद्रह प्रतिशत है, जल्दी जल्दी अपनी कॉपी में लिख लो, रट्टा मार लो। पंद्रह, आपके दिमाग को रिस्पॉन्स नहीं कर, मतलब सोचना नहीं है, डायरेक्ट रिस्पॉन्स करना है कि अगर पंद्रह परसेंट ब्याज की दर है तो दो साल का सीआई 32.25% होगा और दो साल के सीआई और एसआई का डिफरेंस दो दशमलव दो पांच परसेंट होगा। बच्चा पार्टी, अगर ब्याज की दर बीस परसेंट है तो दो साल का सीआई क्या आएगा, बीस दूनी चालीस प्लस बीस का स्क्वायर चार सौ बटे सौ चार, चौवालीस परसेंट, फोर्टी फोर परसेंट आपका Compound Interest आएगा और सीआई एसआई का डिफरेंस चार परसेंट होगा। पच्चीस परसेंट अगर ब्याज की दर है तो दो साल का सीआई मेरे प्यारे भाई 56.25% होगा और सीआईएसआई का डिफरेंस सिक्स दशमलव दो पांच प्रतिशत होगा। थर्टी परसेंट अगर ब्याज की दर है तो दो साल का Compound Interest 69% होगा और सीआईएसआई का डिफरेंस 9% होगा। मेरे प्यारे भाई ये कहानी दो साल की है, स्टैंडर्ड रेट पे आपको पता होनी चाहिए, लेकिन बात इससे आगे की करते हैं जहां बच्चों को तकलीफ होती है तीन साल की। मेरे प्यारे भाई स्टूडेंट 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 ध्यान से सुनेगा बच्चों, अगर हम आपसे कहें कि ब्याज की जो दर है मेरे प्यारे भाई वो X percent, Y percent, Z percent, तीन साइकिल की हम ले रहे हैं ना, Compound Interest को तीन बार सक्सेसिव किया जा रहा है मेरे प्यारे भाई। अगर ब्याज की दर पहली साइकिल में एक्स परसेंट है, दूसरी साइकिल में वाई परसेंट है, तीसरी साइकिल में जेड परसेंट है मेरे प्यारे भाई। तो तीन साइकिल के दौरान ये साइकिल एक साल भी हो सकती है, छह महीने भी हो सकती है, क्वार्टरली भी हो सकती है, वो अभी समझाऊंगा मेरे प्यारे भाई। तो आपको तीन साइकिल में जो Compound Interest मिलेगा मेरे प्यारे बच्चों, वो कितना मिलेगा Compound Interest? तो आप कहोगे सर पहले इन तीनों को जोड़ो, एक्स वाई और जेड का सक्सेसिव मेरे दोस्तों ये परसेंटेज में भी है, ये प्रॉफिट लॉस में भी है, ये सीआई में है। पहले इन तीनों को जोड़ो, x plus Y plus Z, पहले इन तीनों को जोड़िए। आता क्या है, पहले भाई इन दोनों को कंबाइंड कर लो, x plus Y plus X Y बटे सौ, उसको जेड के साथ कंबाइंड करने के बाद, है ना, दो दो को कंबाइंड करके फॉर्मूला आया है। पहले इन तीनों को जोड़ो, x plus Y plus Z, फिर दो दो की गुणा बटे सौ, दो दो की गुणा करेंगे, एक्स की वाई में गुणा करेंगे, वाई की जेड में गुणा करेंगे और एक्स की जेड में गुणा करेंगे, जेड एक्स बटे सौ, X Y plus Y Z plus Z X बटे सौ, आप बोलोगे जी सर, प्लस फिर तीनों की गुणा बटे दस हजार, फिर तीनों की गुणा करेंगे, एक्स गुणा वाई गुणा जेड बटे दस हजार परसेंटेज। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई, ये आ गया। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं यहां पे देखो बहुत बड़े एग्जाम्पल भी लिया है आपके सामने कि अगर प्रिंसिपल चार हजार रुपए, फोर थाउजेंड रुपीज है, ब्याज की दर पहले साल दो परसेंट है, दूसरे साल तीन परसेंट है, तीसरे साल पांच परसेंट है, तो आपको कितना Compound Interest मिलेगा? ब्याज की दर तीनों साल अलग अलग है। डाटा काफी सिंपल है मेरे प्यारे भाई, तो आप इफेक्टिव निकालिए कि आपको तीन साल में टोटल कितना ब्याज मिला। दो, तीन और पांच का सक्सेसिव निकालना है प्यारे भाई, तो कैसे होगा? पहले इन तीनों को जोड़ो, दो और तीन पांच और पांच दस, जोड़ा, क्लियर? आप बोलोगे जी सर दस। फिर दो दो की गुणा करो, दो तिया छह प्लस पंद्रह इक्कीस प्लस दस इकतीस, दो दो की गुणा जो करके जोड़ा इकतीस, इकतीस को सौ से भाग करेंगे पॉइंट थ्री वन। फिर तीनों की गुणा, दो तिया छह पंजे तीस, तीस को भाग देंगे दस हजार से पॉइंट जीरो जीरो थ्री जीरो। ये वैल्यू इतनी छोटी होती है कि इसको इग्नोर किया जा सकता है। जब सवाल के ऑप्शंस काफी दूर दूर हो मेरे प्यारे भाई, ये वैल्यू इतनी छोटी होती है एक्स वाई जेड बटे दस आर कि आप इसको इग्नोर कर सकते हो, ठीक है ना, तो इससे आपका टाइम बचेगा। तो ये आ गया बच्चों ten point three one three percent. कितनी जल्दी आपने दो तीन पांच का सक्सेसिव निकाल लिया, ten point three one three percent ये आ गया। आप बोलोगे हाँ जी सर। आपको निकालना Compound Interest कितना होगा, तो जो आपको बच्चों Compound Interest मिलेगा बच्चा पार्टी, वो चार हजार रुपए का कितना मिलेगा, टेन दशमलव थ्री वन थ्री परसेंट, जो कि कितना आएगा चार सौ बारह दशमलव पांच दो रुपए। तो इजीली कैलकुलेट हो गया Compound Interest निकालने का। तो अगर आपको ब्याज की दर हर साल अलग अलग दे रखी है तो रेट आपको अगर टोटल ब्याज आपको निकालना है तीन साल के लिए, तो इस कंसेप्ट का आप इस्तेमाल करिए। समझ में आया सभी बच्चों को? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। देखिए प्यारे भाई, अगर ब्याज की सर हर साल सेम है, अगर ब्याज की दर मेरे दोस्तों हर साल सेम है प्यारे प्यारे भाई, जवाब दीजिएगा, ध्यान सुनेगा, पहले साल भी आर परसेंट, दूसरे साल भी आर परसेंट, तीसरे साल भी ब्याज की दर आर परसेंट है। आर आर आर, ये तो फिल्म बन गई राजा मौली की, बिल्कुल उनकी फिल्म की तरह कड़क बात आपको सीखनी है। अगर बच्चा पार्टी ब्याज की दर तीनों साल सेम है आर आर आर, तो आपको Compound Interest कितना मिलेगा? आर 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 का सक्सेसिव मेरे प्यारे भाई, तीनों को जोड़ो पहले R plus R plus R three R, फिर तीनों की दो दो की गुणा करो R square R square R square, three R square हो गया बटे सौ, फिर तीनों की गुणा करो आर गुणा आर गुणा आर, आर क्यूब बटे दस आर परसेंटेज। ये आगे आप बोलोगे हाँ जी सर ये तीन साल का सीआई बन जाएगा मेरे प्यारे भाई। बच्चों ये तीन साल का सीआई बन गया। अगर मैं आपसे कहूं तीन साल का simple interest क्या होगा, तो आप कहोगे सर आर पहले साल भी आर परसेंट, दूसरे साल भी आर परसेंट, तीसरे साल भी आर परसेंट। तो तीन साल का मेरे दोस्तों प्यारे भाई simple interest क्या आएगा थ्री आर. तो भाई साहब अगर मैं आपसे ये पूछने लगूं कि तीन साल के Compound Interest और तीन साल के simple interest का डिफरेंस क्या है, अगर मैं आपसे पूछूं तो आपको बात समझनी चाहिए कि तीन साल का सीआई है और अगर आप इसमें एसआई घटा देंगे तो बच्चों ये जो चीज लिखी हुई है, ये जो चीज लिखी हुई है यहां से यहां तक मेरे प्यारे भाई, दिस वन, दिस ब्रैकेट, ये तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का डिफरेंस है मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया, बात समझ में आ गई, एक पैसे का इसमें डाउट नहीं है। जब मैं आपको सवाल करवाऊंगा एग्जाम्पल ले लेके तो आपको चीजें और ही ज्यादा क्लियर होंगी, आप चिंता बिल्कुल ना करें, बस अभी आप देखते चलें। जैसे इस बात को बच्चों मैं एक एग्जाम्पल से भी समझाता हूं मेरे प्यारे भाई, ध्यान से सुनेगा बच्चों। जैसे आपका प्रिंसिपल दस हजार रुपए है, किशोर बालक कह रहे हैं सीआई क्या है? वाह बेटे, सीआई मतलब देखो जो शाम को जब आप गोलगप्पा खा, जा, खाने जाते हो तो आप बीस रुपए के गोलगप्पे खाते हो, तो आप उससे एंड में बोलते हो भाई गोलगप्पा खिलाने वाले से कि भैया एक फुचका दे दो दही सौंठ लगा के, तो उस फुचका को हम सीआई बोलते हैं, ठीक है। तो प्रिंसिपल मेरे दोस्तों दस हजार रुपए है, रेट जो है वो सात परसेंट है मेरे प्यारे भाई। आपको पूछा है तीन साल का Compound Interest क्या होगा, प्रिंसिपल आपका दस हजार है। करिए बच्चों, ब्याज की दर सात परसेंट है तो आपको क्या करना है, सात का सक्सेसिव निकालना है, सात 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 का सक्सेसिव निकालना है। तो पहले तीनों को जोड़ो, सात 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 इक्कीस, फिर दो दो की गुणा, सात गुणा सात उनचास प्लस उनचास प्लस उनचास, एक सौ सैंतालीस बटे सौ, वन पॉइंट फोर सेवन। फिर तीनों की गुणा सात गुणा सात गुणा सात, सात का क्यूब तीन सौ तैतालीस, तीन सौ तैतालीस बटे दस हजार यानी कि point zero three four three percent. समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही।
जो गोलगप्पा आपने खा लिया वो तो simple interest है, उसके बाद जो आपने एक्स्ट्रा फुचका लिया वही Compound Interest है। समझ में आया कि नहीं? तो मेरे प्यारे बच्चे आप इन तीनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा मेरे दोस्तों, ये आया 22.0543%। क्लियर? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, सैतालीस और तीन जीरो फाइव नहीं आएगा, फाइव जीरो आएगा। हम्म, ये पेन इस पे स्लाइड पे बाद में रिस्पॉन्स करता है। अगर आप इसको ऐड करेंगे मेरे प्यारे भाई तो कितना आ जाएगा मेरे प्यारे भाई, 22.5043%। बोलो बच्चा पार्टी, बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई? यस और नो? अभी पहले तीनों को जोड़ा, सात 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 इक्कीस, फिर दो दो की गुणा बटे सौ, वन पॉइंट फोर सेवन उनचास उनचास उनचास, एक सौ सैंतालीस बटे सौ, फिर तीनों की गुणा बटे दस हजार, तो बाईस दशमलव पांच जीरो फोर थ्री परसेंट आपको ब्याज मिला। अगर आपका प्रिंसिपल दस हजार है, दस हजार पे बाईस पॉइंट फाइव जीरो फोर थ्री परसेंट आपको ब्याज मिला, तो कंपाउंड इंटरेस्ट कितना आएगा, दस हजार का इतना परसेंट, बाईस सौ पचास दशमलव चार तीन रुपए। तो बाईस सौ पचास दशमलव चार तीन रुपए आपका Compound Interest आएगा। बात समझ में आई? ये सबसे बेस्ट तरीके होते हैं मेरे प्यारे भाई Compound Interest निकालने के। आगे चलें, ये बात तो रही थी दो साल तक की, अब देखो तीन साल में भी स्टैंडर्ड रेट आपको ध्यान रखना है। प्यार से समझेगा मेरे प्यारे भाई। हाँ, आप जानते हैं एग्जामिनर को सबसे ज्यादा प्यार है पांच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस से। अगर आपको तीन साल की कहानी याद हो तो बार बार आपका झंझट बच जाएगा मेरे प्यारे भाई। ठीक है भाई। अगर ब्याज की दर पांच परसेंट है, इसको अपने कॉपी में उतार लो जल्दी जल्दी से। अगर ब्याज की दर पांच परसेंट है बच्चों, तो तीन साल का Compound Interest पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट होता है, पांच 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 का सक्सेसिव। और तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का जो डिफरेंस होता है वो point seven six two five percent होता है। तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का डिफरेंस point seven six two five percent. बोलो बात समझे कि नहीं? आप बोलोगे हाँ जी सर समझे। ठीक है, अब जैसे मैंने आपको यह बात समझाई कि अगर ब्याज की दर पांच परसेंट है, तीन साल का सीआई पंद्रह पॉइंट सात छह दो पांच परसेंट, तीन साल के सीआई एसआई का डिफरेंस point seven six two five percent आएगा, ये आपको पता होनी चाहिए। अब जैसे मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा मेरे प्यारे भाई, देखना आप लोग, और रेलवे का पूछा हुआ सवाल है, और देखो आप एक सेकंड में उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो। जी ये बताइए, आईसीआर टेक्नीशियन 2022 का जरा ये वाला सवाल, इसी पे मैंने जो आपको एक बात बोली इस पे आप करके बताइएगा। अच्छा अभी नहीं बता पाओगे, सॉरी अभी नहीं बता पाओगे, अभी तो मुझे काफी कुछ सिखाना पड़ेगा तुम्हें। रुक जाओ, अभी होल्ड करो, अभी बताना दोबारा से। जी पांच परसेंट अगर ब्याज की दर है तो तीन साल का सीआई पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट होगा मेरे प्यारे भाई।
ठीक है, सीआईएसआई का डिफरेंस 0.7625%। अगर ब्याज की दर 10% है तो तीन साल का सीआई अगर आप निकालोगे उसी कंसेप्ट से जो अभी सिखाया दस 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 का सक्सेसिव, वो 33.1% होगा और तीन साल की सीआईएसआई का डिफरेंस 3.1%। इसी तरीके से मैंने 15% का भी लिखा है यहां पर। 20% अगर ब्याज की दर है, 15 का इतना इंपॉर्टेंट नहीं, 20% अगर ब्याज की दर है तो तीन साल का सीआई 72.8% आएगा, 20-20 का सक्सेसिव, और सीआईएसआई का डिफरेंस 12.8% होगा। क्लियर है? 25 और 30 का भी लिखा है, इसको अपनी कॉपी में लिखा लो और ध्यान रखो। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है 10% मेरे प्यारे भाई, 10% पेपर में सबसे ज्यादा सवाल इसी पे बनता है। अगर ब्याज की दर 10% है तो दो साल का जो Compound Interest होता है दस दस का सक्सेसिव 21% होता है। अगर ब्याज की दर 10% है तो दस दस का तीन बार सक्सेसिव तीन साल का Compound Interest 33.1% होता है। अगर ब्याज की दर 10% है तो चार साल का जो चक्रवृद्धि ब्याज है 10 10 10 10 का चार बार सक्सेसिव 46.41% होता है मेरे प्यारे भाई। 46.41% सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये डाटा है, आप इसको सीधा ध्यान रखिए। अब कुछ तो बोलो, जल्दी से कॉपी में उतार लो या स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में उतार लेना। वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी बच्चे। चलो चलो चलो, देसी लड़की कह रहे हैं सर जल, जल ग्रहण करिए। नहीं करूंगा जल ग्रहण, बिल्कुल नहीं करूंगा। <laughs> देखो दोस्तों, ये बात आपको समझ में आई है? अगर आपको ये बात समझ में आई है तो मैं आगे की तरफ प्रस्थान करूंगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। हम समझते हैं कि कंपाउंडिंग का क्या मतलब है। आप जानते हैं Compound Interest में एक शब्द बार बार आता है, कंपाउंडिंग करना या चक्रवृद्धि ब्याज को संयोजित करना। व्हाट इज द मतलब ऑफ दिस कंपाउंडिंग? बात समझिएगा मेरे प्यारे भाई, कंपाउंडिंग। तो मेरे प्यारे भाई मैं आपको चार कहानी दिखाना चाहूंगा। रेट है मेरे प्यारे भाई 40% पर एनम, ब्याज की जो दर है वो 40% पर एनम है मेरे प्यारे बच्चों। आप बोलोगे हाँ जी सर। टाइम जो है मेरे प्यारे भाई वो एक साल है, वन ईयर। टाइम कितना है? एक साल। अब मेरी बात को समझने की कोशिश करेगा आप सभी लोग, बच्चा पार्टी। ईयरली कंपाउंड का क्या मतलब है? ईयरली कंपाउंड में आपसे कहूं चक्रवृद्धि ब्याज को ईयरली कंपाउंड किया जाता है। ईयरली कंपाउंड का क्या मतलब है? व्हाट इज द मतलब ऑफ ईयरली कंपाउंड मेरे प्यारे भाई? ईयरली कंपाउंड का मतलब यह है कि देखो, Compound Interest का मतलब है successive percentage increase. Yearly compound का मतलब है कि हर एक साल में जो भी ब्याज पैदा होगा उस ब्याज को अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाएंगे।
समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ईयरली कंपाउंड का मतलब है कि अगर आप कोई भी धनराशि पर ब्याज कैलकुलेट कर रहे हैं तो हर एक साल में जितना भी ब्याज पैदा होगा उस ब्याज को अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल आप बनाओगे मेरे दोस्तों, यानी कि हर एक साल में सक्सेसिव का फॉर्मूला लगेगा मेरे प्यारे भाई। अगर ब्याज वार्षिक संयोजित हो रहा है, इसका मतलब हर साल मेरे दोस्तों आपको 40% ब्याज मिलना है, हर साल 40% ब्याज मिलना है मेरे दोस्तों। तो एक साल में जो ब्याज आपको रिसीव होगा वो 40% होगा। समझ में आया? क्लियर? हर साल में 40% आपको सक्सेसिव इंक्रीज करते जाना है प्रिंसिपल को। अगर बच्चों मैं आपसे कहूं कि ब्याज हाफ ईयरली कंपाउंड हो रहा है, हाफ ईयरली, तो इस बात का क्या मतलब है? हाफ ईयरली कंपाउंड का मतलब है, हाफ ईयरली का मतलब होता है 6 महीने, 6 मंथ, यानी कि हर 6 महीने में जो भी ब्याज पैदा होगा उस ब्याज को अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाएंगे। हाफ ईयरली कंपाउंड का मतलब है कि हर 6 महीने में जो भी ब्याज पैदा हुआ उस ब्याज को अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाएंगे, यानी कि हर 6 महीने में सक्सेसिव का फॉर्मूला लगेगा। हर 6 महीने में आपके पास बच्चों टाइम कितना है? आपके पास बच्चों टाइम है 1 साल, लेकिन आप, आप हाफ ईयरली कंपाउंड कर रहे हो। हाफ ईयरली का मतलब होता है 6 महीने, तो हर 6 महीने में जो भी ब्याज पैदा होगा उसको अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाया जाएगा, यानी कि हर 6 महीने में आप सक्सेसिव इंक्रीज करोगे मेरे प्यारे भाई, हर 6 महीने में। तो बच्चों अगर ब्याज की दर 40% पर एनम है, 40% वार्षिक ब्याज की दर है, अगर ब्याज एक साल में 40% है बच्चों, तो ब्याज 6 महीने में कितना होगा भाई? एक साल में 40% तो ब्याज 6 महीने में 20% होगा। बच्चों ब्याज 6 महीने में 20% होगा, यानी कि जो आपको ब्याज मिलने वाला है बच्चों वो 20 और 20 का सक्सेसिव होगा। 20 और 20 का जो सक्सेसिव होता है वो क्या होता है? 20 प्लस 20 प्लस 20 गुणा 20 बटे 100, यानी कि 44%। 20 और 20 का सक्सेसिव आप निकालोगे तो 20 प्लस 20 प्लस 20 गुणा 20 बटे 100, जो कि कितना आएगा? 44%। यानी कि अगर एक साल में आप हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे तो आपको ब्याज 44% मिलेगा। ये मतलब है वो जो रटते हो ना कि हाफ ईयरली हो तो रेट को आधा कर दो, टाइम को दुगना कर दो, वो फर्जी बात है। असली जो कहानी है वो ये लाइन है कि अगर मैं आपसे कहता हूं ब्याज हाफ ईयरली कंपाउंड हो रहा है, that means कि हर 6 महीने में जो भी ब्याज पैदा होगा उसको अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाएंगे, यानी कि हर 6 महीने में सक्सेसिव इंक्रीज किया जाएगा। ये मतलब है। आपको ये बात समझनी चाहिए, कोई तोते की तरह रटने के लिए पैदा नहीं हुए हो आप लोग। अगर मैं आपसे कहूं कि ब्याज क्वार्टरली कंपाउंड हो रहा है, क्वार्टरली, ब्याज क्वार्टरली कंपाउंड हो रहा है। क्वार्टरली का मतलब होता है तिमाही, हर तीन महीने में ब्याज संयोजित होता है। तिमाही का मतलब तीन मंथ मेरे दोस्तों। क्वार्टर का मतलब पौवा, पौवा मतलब एक बटे चार। एक साल क्या होता है? बारह महीने। बारह महीने का पौवा एक बटे चार करेंगे तो क्वार्टरली आता है तीन महीने। क्वार्टर पिए हो ना, अरे संत आदमी हो तुम, ठीक है। चलो, हाफ ईयरली का मतलब है बच्चों छमाही, ठीक है। ईयरली का मतलब है बच्चों वार्षिक। ईयरली कंपाउंडिंग का मतलब हर एक साल में सक्सेसिव इंक्रीज होगा। छमाही कंपाउंडिंग मतलब हर छह महीने में सक्सेसिव इंक्रीज करेंगे। और क्वार्टरली कंपाउंडिंग का मतलब यह है कि हर मेरे दोस्तों तीन महीने में आपको मेरे प्यारे भाई जो भी ब्याज पैदा होगा, हर तीन महीने में जो ब्याज पैदा होगा उसको अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाएंगे। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। आपके पास टाइम कितना है मेरे प्यारे भाई? तो आप कहोगे सर टाइम बहुत कम है, एक साल का टाइम है बस सिलेक्शन का। अगर एक साल का टाइम है आपके पास, आप क्वार्टरली कंपाउंड कर रहे हो यानी कि तीन महीने में मेरे प्यारे बच्चों, तो हर तीन महीने में जो भी ब्याज पैदा होगा उसको अमाउंट में जोड़ के नया प्रिंसिपल बनाया जाएगा और आगे खिसकाया जाएगा। यानी कि तीन तीन महीने की चार साइकिल बन जाएंगी। ये हो गई, यहां पे कितनी साइकिल बन गई बच्चों? चार साइकिल बन गई तीन तीन मंथ की, तीन तीन मंथ की चार साइकिल बन जाएंगी। आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत सही। बच्चों ये बताओ कि अगर ब्याज एक साल में 40% पर एनम है, ब्याज की दर है 40% पर एनम प्रति वर्ष, एक साल में 40% है, 12 महीने में 40%, तो तीन महीने में कितना ब्याज होगा? तीन महीने में ब्याज होगा 10%। 12 महीने का ब्याज 40% है तो बटे चार करो, तीन महीने का 10% होगा। यानी कि हर तीन महीने में आपको 10%, 10%, 10%, 10% का ब्याज मिलेगा सक्सेसिव इंक्रीज। तो अभी समझा है 10 10 10 10 का जो सक्सेसिव होता है बच्चों वो कितना होता है? तो आप कहोगे सर 46.41% आपको Compound Interest मिलेगा। तो बच्चों सबसे ज्यादा आपको फायदा किसमें हुआ? सबसे ज्यादा आपको फायदा हुआ है यहां पर क्वार्टरली में। आपको एक बात गौर से मेरे प्यारे भाई समझ में आ रही है कि जितना छोटी साइकिल लोगे, जितना जल्दी जल्दी आप कंपाउंड करोगे, ब्याज उतना ज्यादा मिलेगा मेरे प्यारे भाई। वार्षिक से ज्यादा ब्याज छमाही में मिलेगा, छमाही से ज्यादा ब्याज तिमाही में मिलेगा, तिमाही से ज्यादा ब्याज मंथली में मिलेगा, मंथली से ज्यादा ब्याज पर डे अगर कंपाउंड करोगे प्रतिदिन तो मिलेगा। जितनी छोटी साइकिल लोगे, Compound Interest को जितना जल्दी कंपाउंड करोगे, ठीक है ना, जितना कम टाइम में आप सक्सेसिव इंक्रीज करोगे, ब्याज उतना ज्यादा मिलेगा। ये इसके पीछे का पूरा कंसेप्ट है। मुझे लगता है कि आपको ये बात अच्छी तरीके से समझ में आई है। यहां तक किसी भी बच्चे को कोई डाउट?
यस और नो, क्लियर है? यहां तक किसी भी भाई साहब को कोई डाउट है? किसी को कोई डाउट नहीं, सभी को सारे कंसेप्ट बहुत अच्छी तरीके से समझ में आए कि कंपाउंडिंग का मतलब क्या है। यस और नो? चलिए बहुत बढ़िया। अगर आपको आज कंपाउंडिंग का मतलब समझ में आया है मेरे प्यारे भाई, तो मैं अब आपके सामने जो भी मैंने आपको कंसेप्ट समझा केवल इन्हीं पे बेस सवाल पूछूंगा और इसके अलावा कुछ नया नहीं पूछूंगा। सारे लेटेस्ट सवाल होंगे, जवाब दीजिएगा इन सवालों का क्या आंसर होगा। एंड तक आपको टिके रहना है, जो एंड तक नहीं टिका वो गया। ये नो नो क्या लिख रहे हैं? नो। चलिए बताइए कौन करेगा, कौन करेगा इस सवाल को? रोहित ठाकुर कह रहे हैं सर अगर पांच मंथ कर दे तो कैसे होगा? पांच मंथ कर दे तो वो भी समझाऊंगा, फिर पांच मंथ में कंपाउंड करोगे, टेंशन ना ही लेना, सब समझ में आएगा जी। सीएचएसएल टीयर वन 2022 का सवाल है। सवाल यह है, दो साल के लिए छह हजार रुपए दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर पर उधार दिया जाता है, कौन सा कथन सही है? simple interest बारह सौ रुपए होगा, Compound Interest जो कि एनुअली कंपाउंड हो रहा है वो बारह सौ साठ रुपए होगा। कौन सा कथन सही है? दोनों ही कथन एकदम सही हैं, बी ऑप्शन। इतना बेसिक सा सवाल पेपर में आता है। कैसे? अगर ब्याज की दर छह हजार रुपए, सॉरी, अगर प्रिंसिपल आपका छह हजार रुपए, ब्याज की दर दस परसेंट है, तो दो साल में simple interest कितना होगा? बीस परसेंट, दस प्लस दस बीस परसेंट, जो कि बारह सौ होता है। करेक्ट बात। अगर ब्याज की दर दस परसेंट है तो दो साल में Compound Interest क्या होगा? अभी समझाया, दस दस का सक्सेसिव इक्कीस परसेंट, तो छह हजार रुपए का इक्कीस परसेंट बारह सौ साठ रुपए होता है। करेक्ट बात। तो दोनों ही बात एकदम सही है। ऐसे बतेरे सवाल आपको मिल जाएंगे। ये बताइएगा बच्चों इस सवाल का क्या आंसर है, बनाओ। बोला है, ये भी सीएचएसएल टीयर वन का सवाल है, यदि दस परसेंट की दर पर वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज एक्स प्रतिशत वार्षिक दर पर अर्धवार्षिक से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज के बराबर है, तो एक्स का मान लगभग क्या है? आप सवाल की लैंग्वेज को ही नहीं समझ पा रहे होंगे अभी। If ten percent per annum rate of compound interest compounded yearly, अगर हम ईयरली कंपाउंड करेंगे तो एक साल में कितना ब्याज मिलेगा? टेन परसेंट पर एनम। ये किसके बराबर है? ये X percent per annum rate of compound interest compounded half yearly. अगर हम एक्स परसेंट की दर से मेरे प्यारे भाई इसको हाफ ईयरली कंपाउंड करें तो इसके बराबर है। तो आपसे पूछा what the value of X, approximate आपको बताना है मेरे प्यारे भाई, ध्यान से सुनेगा। क्या आप सोच पा रहे हैं इस सवाल को? खुद से जरा इस सवाल को सोचने की कोशिश करो।
देखो लॉजिकली सोचो, एक साल में जो ब्याज की दर है मेरे दोस्तों वो टेन परसेंट है, लेकिन अगर आप हाफ ईयरली कंपाउंड करते हैं मेरे प्यारे भाई, हाफ ईयरली कंपाउंड करते हैं तो आपको ब्याज हाफ ईयर में एक्स परसेंट, एक्स परसेंट मिलता है। तो मेरे दोस्तों एक्स का अप्रोक्स मान क्या होगा कि मेरे दोस्तों आपको दस परसेंट ब्याज मिले एक साल में। एक्स की अप्रोक्स वैल्यू क्या होगी कि आपको एक साल में टेन परसेंट ब्याज मिले, यानी एक्स और एक्स का सक्सेसिव दस परसेंट आना चाहिए। समझ में आया? सवाल का मतलब सब बच्चे गलत कर रहे हैं, एक्स और एक्स का सक्सेसिव दस परसेंट आना चाहिए। क्लियर है? बोलो हाँ या ना, बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल बात समझ में आई। अगर आप इस बात को समझ पा रहे हैं तो एक्स का जो भी मान होगा वो पांच परसेंट से कम होगा। ये आंसर संभव ही नहीं है। आप बोलोगे सर कैसे? अगर मैं पांच और पांच का सक्सेसिव निकालूं तो अभी समझाया, पांच और पांच का सक्सेसिव होता है दस दशमलव दो पांच परसेंट बच्चों, दस दशमलव दो पांच परसेंट। लेकिन हमको तो दस परसेंट ब्याज चाहिए तो पांच से कम आएगा कि नहीं आएगा? अबे लॉजिकली सोचो, अगर पांच पांच का सक्सेसिव करोगे तो टेन पॉइंट टू फाइव परसेंट होता है, तो पांच से कम आंसर होना चाहिए मेरे दोस्तों। क्लियर है? दो ऑप्शन ये संभव ही नहीं है। अब दो ऑप्शन बच गए पांच से छोटे, ये लगभग फोर पॉइंट फाइव है, ये लगभग साढ़े चार है, ये लगभग फोर पॉइंट नाइन है। तो इनमें से कौन सा होगा मेरे प्यारे भाई? ये तो काफी छोटा हो जाएगा, ये होगा, ये लगभग फोर पॉइंट नाइन है। फोर पॉइंट नाइन का अगर मैं दो बार सक्सेसिव करूंगा तब अप्रोक्स दस आएगा। फोर पॉइंट नाइन प्लस फोर पॉइंट nine और फोर पॉइंट नाइन गुणा फोर पॉइंट नाइन बटे सौ, यानी कि मेरे दोस्तों ये लगभग आपका दस परसेंट के नजदीक आ रहा है। ठीक है भाई, क्लियर है? तो इस सवाल का जो आंसर होगा वो सी ऑप्शन होगा। अप्रोक्स की स्किल डेवलप करिए अपने पास। साढ़े चार साढ़े चार का सक्सेसिव नहीं पहुंच पाएगा दस के नजदीक, अप्रोक्स सी ऑप्शन का पहुंचेगा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। इस तरीके के सवाल सॉल्व नहीं करना इनको कि सॉल्व करने लग जाओ, ऑप्शन से फायदा उठाइए, अगला सवाल बनाइए जी। What is the difference between the compound interest on सत्तावन सौ पचास रुपए for one year at सोलह percent per annum compounded yearly and compounded half yearly? बोला है सत्तावन सौ पचास रुपए पर एक साल में सोलह परसेंट की दर से अगर हम ईयरली कंपाउंड करें और हाफ ईयरली कंपाउंड करें तो Compound Interest में डिफरेंस क्या आएगा। अगर ब्याज की दर सोलह परसेंट पर एनम है, ईयरली कंपाउंड करोगे तो सोलह परसेंट ब्याज मिलेगा एक साल में। लेकिन अगर आप हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे मेरे प्यारे भाई, टाइम कितना है, एक साल का समय आपके पास है। अगर आप हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे तो एक साल में छह छह महीने की दो साइकिल बन जाएंगी बच्चों।
समय एक साल है बारह महीने, हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे तो छह छह महीने की दो साइकिल बनेंगी। ब्याज अगर एक साल में सोलह परसेंट है तो छह महीने में आठ परसेंट होगा। तो जो ब्याज आपको मिलेगा वो आठ और आठ का सक्सेसिव होगा। आठ और आठ का सक्सेसिव क्या होता है? आठ प्लस आठ सोलह प्लस चौसठ बटे सौ, सोलह दशमलव छह चार परसेंट ये आपको मिलेगा। तो डिफरेंस कितना आएगा? पॉइंट सिक्स फोर परसेंट का डिफरेंस आएगा। ये बात आप मेंटली कर सकते थे, लिखने की जरूरत नहीं है। तो डिफरेंस क्या आएगा ईयरली और हाफ ईयरली का? सत्तावन सौ पचास रुपए का, रुपए का पॉइंट सिक्स फोर परसेंट मेरे दोस्तों डिफरेंस आएगा। क्लियर है? ये बात आपको मेरे दोस्तों दिमाग में करनी है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है भाई। अगर इसको छह हजार मान लो, थोड़ा सा बढ़ा के और इसको थोड़ा कम कर दो, इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया छह हजार, इसको थोड़ा सा कम कर दिया पॉइंट छह, तो लगभग छत्तीस के आसपास आंसर आएगा। आंसर काफी दूर दूर है, answer should be this option. ऐसे करते हैं सवाल, ठीक है। ऐसा नहीं कि पागलों की तरह गुणा करने लग गए आप। पहली बात तो आप ये समझो कि अगर मैं पांच, ये सत्तावन सौ पच्चीस, सत्तावन सौ पचास का मतलब पांच हजार प्लस सात सौ पचास, पांच हजार रुपए का अगर आप पॉइंट छह फोर छह चार परसेंट निकालेंगे पांच हजार का, तो पॉइंट छह चार परसेंट आएगा बत्तीस। फिर सात सौ पचास रुपए का पॉइंट छह चार परसेंट निकालेंगे तो बत्तीस से ज्यादा आएगा काफी, ये उत्तर नहीं होगा, ये उत्तर नहीं होगा, पचास नहीं पहुंच पाएगा, बत्तीस से हल्का ज्यादा एक ही ऑप्शन दिख रहा है। इस तरीके से आपको कैलकुलेशन सीखनी पड़ेंगी मेरे दोस्तों, तब जाके आपका भला होगा। बताइएगा सवाल SSC सीपीओ के पेपर में आया है, जल्दी से करिए। टटने। बना दो बना दो। On a certain sum of money lent out at सोलह percent per annum, the difference between compound interest for one year payable half yearly and the simple interest for one year is sixty rupee. The sum is. बहुत ही बेसिक सवाल है मेरे प्यारे भाई, वैसा ही है यहां पे इस बार प्रिंसिपल हंड्रेड परसेंट आपसे पूछा है। बोला है ये मेरे दोस्तों सोलह परसेंट ब्याज की दर से कोई राशि उधार दी गई, क्लियर है, एक साल के लिए, एक साल के लिए चक्रवृद्धि ब्याज जो कि क्या हो रहा है, हाफ ईयरली कंपाउंड हो रहा है, और एक साल के simple interest का डिफरेंस साठ है मेरे दोस्तों। अगर सोलह परसेंट ब्याज की दर है तो एक साल में simple interest, अगर ब्याज की दर सिक्सटीन परसेंट है तो एक साल में simple interest कितना मिलेगा, सोलह परसेंट। लेकिन अगर आप Compound Interest करोगे तो सक्सेसिव ब्याज मिलेगा ना। आपके पास एक साल का समय है, हाफ ईयरली कंपाउंड कर रहे हो, हाफ ईयरली का मतलब छह महीने, हाफ ईयरली का मतलब छमाही, छह महीने, छह महीने की दो साइकिल बनेंगी। ब्याज एक साल में छह परसेंट है तो सोलह परसेंट है तो ब्याज छह महीने में आठ परसेंट होगा। तो जो ब्याज आपको मिलेगा वो आठ आठ का सक्सेसिव सोलह दशमलव छह चार परसेंट मिलेगा।
तो भाई ये आपका simple interest हुआ, ये आपका Compound Interest हुआ जब हाफ ईयरली कंपाउंड कर रहे हैं। समझ में आया? डिफरेंस कितना है मेरे दोस्तों दोनों का? तो पॉइंट छह चार परसेंट का डिफरेंस आया मेरे प्यारे भाई। ये बात आपको मेंटली समझनी है कि अगर आपके पास एक साल है, हाफ ईयरली कंपाउंड कर रहे हो तो ब्याज मिलेगा आठ आठ का सक्सेसिव सोलह दशमलव छह चार परसेंट, simple interest मिलेगा सोलह परसेंट, डिफरेंस आएगा पॉइंट छह चार परसेंट। डायरेक्ट सोचना था कि जो डिफरेंस आएगा वो पॉइंट छह चार परसेंट आएगा, आठ स्क्वायर बटे सौ। अभी कंसेप्ट समझाया। पॉइंट सिक्स फोर परसेंट की वैल्यू मेरे दोस्तों सवाल में सिक्सटी रुपीस के बराबर दी है, तो आपसे पूछा है मेरे प्यारे भाई धनराशि क्या है, ऑप्शन आपके सामने है, करो मेरे दोस्तों बताइएगा। ठीक है बच्चों, तो एक परसेंट की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों पॉइंट सिक्स फोर रुपए आ गई, सौ परसेंट की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों मल्टीप्लाई बाई सौ आ गई। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर ये ठीक है भाई, तो ये कितना आ जाएगा मेरे दोस्तों तीन बटे बत्तीस, तीन बटे बत्तीस मतलब ये उत्तर आएगा डी ऑप्शन, ये तो नहीं आएगा भाई, ये तो बिल्कुल नहीं आने वाला दशमलव में, ये भी नहीं आएगा, एंड में छह पांच नहीं आएगा, एंड में सेवन फाइव आएगा। आंसर जो भी आएगा वो पच्चीस से कटने वाला होगा और एंड में मेरे दोस्तों सेवन फाइव आएगा, नौ हजार पूरा पूरा कटेगा नहीं मेरे दोस्तों, ये भी पॉसिबल नहीं है। वैसे भी आप जानते हो कि छह बटे चौसठ कितना है, अगर आप इसको काटोगे मेरे दोस्तों है भी चार से अगर आप इसको काट भी लेते हो, ठीक है ना, या फिर अगर आप इसको दो से भी काटते हो मेरे दोस्तों तो तीन बटे बत्तीस हो जाता है। तीन बटे बत्तीस आपको जानकारी होना चाहिए मेरे दोस्तों कि पॉइंट नाइन थ्री सेवन फाइव होता है। जितनी ज्यादा आपको परसेंटेज की जानकारी होगी उतना ज्यादा आपके लिए आसान होगा। इतना करने की जरूरत नहीं, आपको समझ जाना चाहिए कि भाई पॉइंट फाइव तो आएगा नहीं, नौ हजार पूरा कटेगा नहीं, एंड में पॉइंट छह पांच छह पांच नहीं आने वाला पैंसठ, कि ये नंबर पच्चीस का मल्टीपल आएगा, यानी कि ये उत्तर है नाइन थ्री सेवन फाइव। खत्म। आगे चलते हैं, ये बताइएगा बच्चों इस सवाल का क्या आंसर है, पांच नंबर बनाइए। <laughs> अच्छा आर्मी लवर, सवाल ये है कि पैंसठ सौ रुपए की राशि पर सात परसेंट ब्याज की दर से तीन साल में simple interest और तीन साल के Compound Interest का डिफरेंस बताइए, और आंसर आपको टू डेसिमल प्लेस तक बताना है अप्रोक्स में। जब आंसर अप्रोक्स में आपको बताना है तो कभी भी ऐसा मत करना कि लगभग आंसर जो वो अप्रोक्स में कि यूनिट डिजिट लगाने लग जाओ, डिजिटल सम लगाने लग जाओ, कुछ नहीं लगता है, प्रॉक्सी कैलकुलेशन लगती है। सुनिएगा, अगर ब्याज की दर सात परसेंट है तो तीन साल का सीआई क्या होगा, सात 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 इक्कीस प्लस सात गुणा सात गुणा सात, सात का तीन बार सक्सेसिव करना, सात परसेंट सात परसेंट सात परसेंट का तीन बार सक्सेसिव, पहले तीनों को जोड़ा इक्कीस, सात गुणा सात उनचास प्लस उनचास प्लस उनचास, दो दो की गुणा बटे सौ, वन पॉइंट फोर सेवन।
प्लस तीनों की गुणा बटे दस हजार, है ना, तो ये आ जाएगा तीन सौ तैतालीस बटे दस हजार, point zero three four three percent ये आया मेरे प्यारे बच्चों। बात समझे? आप बोलोगे हाँ जी सर यही आया है। ये आया है बच्चा पार्टी तीन साल का सीआई, लेकिन आपको तीन साल का सीआई नहीं चाहिए, तीन साल के सीआई और एसआई का डिफरेंस चाहिए। ये तीन साल का simple interest होगा, तीन साल का simple interest इक्कीस होगा, तो ये जो वैल्यू है यही तो तीन साल की सीआईएसआई का डिफरेंस है। कितना है मेरे दोस्तों? One point five zero four three percent. ये तीन साल के सीआई और तीन साल के एसआई का डिफरेंस है। अभी समझा है मेरे प्यारे भाई मैंने आपको एक सेकंड पहले कि ये जो मेरे दोस्तों डाटा है यही तीन साल के सीआईएसआई का डिफरेंस होता है। ये तीन साल का Compound Interest है पूरा, ये simple interest माइनस कर दोगे तो ये जो बचा ये सीआईएसआई का डिफरेंस है। यानी कि मेरे प्यारे भाई आपको करना कुछ नहीं है, पैंसठ सौ रुपए का, सिक्सटी फाइव हंड्रेड रुपीस का one point five zero four three percent आपको निकालना है। यही हो गया सवाल। आप बोलोगे हाँ जी सर निकालेंगे, चिंता मत करो। ऑप्शंस काफी नजदीक है तो नजदीक चेक करूंगा। अच्छा पैंसठ सौ रुपए का एक परसेंट निकालो पहले, पैंसठ निकाल लिया, फिर पैंसठ सौ रुपए का आधा परसेंट निकालो, पॉइंट फाइव आधा, तो पैंसठ सौ का आधा मतलब सिक्सटी फाइव हंड्रेड का एक परसेंट पैंसठ होता है। अगर एक परसेंट पैंसठ है तो पॉइंट फाइव परसेंट आधा कितना होगा, थर्टी टू पॉइंट फाइव। क्लियर? अब आपको निकालना है पैंसठ सौ रुपए का पॉइंट जीरो फोर थ्री परसेंट, यानी कि आंसर जो आएगा वो 97.5 समथिंग आएगा, 97.5 समथिंग आएगा मेरे प्यारे भाई। क्लियर है? अब देखो कितने नजदीक ऑप्शन है बी और डी, बहुत ध्यान से आपको देखना होगा, काफी नजदीक ऑप्शन है बी और डी। अभी पहले एक परसेंट निकाला, पैंसठ सौ का एक परसेंट पैंसठ, पैंसठ सौ का पॉइंट फाइव परसेंट निकालिए, अब ये पॉइंट जीरो फोर थ्री परसेंट निकालना है। अगर पैंसठ सौ का पॉइंट जीरो फोर थ्री परसेंट निकालना है तो परसेंटेज से दो जीरो कट जाएंगे, यानी कि पॉइंट जीरो फोर थ्री। ये कितना आएगा मेरे दोस्तों? लगभग लगभग ये आपका पैंसठ चौका टू पॉइंट सिक्स होता है, लगभग आपका मेरे दोस्तों टू पॉइंट सेवन के नजदीक आ जाएगा मेरे प्यारे भाई। तो 97.77 अप्रोक्स आएगा, तो ये उत्तर है 97.77 अप्रोक्स, खत्म। 65 चौका 260, तो 65 के अगर पॉइंट जीरो फोर में मल्टीप्लाई करेंगे तो 2.6 से हल्का सा ज्यादा रहेगा, लगभग 2.7 के अप्रोक्स रहेगा, तो 97.77। इस तरीके से ब्रेक करके आपको मेरे प्यारे भाई यहां पे कैलकुलेशन करनी है। कैलकुलेशन भी एक आर्ट है, धीरे धीरे आप डेवलप करोगे। ये बताइएगा जल्दी से इस सवाल का क्या आंसर है, फटाफट बनाओ।
बनाइए भाई। देखो सीआरपीएफ एचसीएम 2023, ये हेड कांस्टेबल के पेपर में पेपर आ, सवाल आया था, जबरदस्त सवाल है। यदि किसी राशि पर दो साल के लिए आठ परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ छियासठ पॉइंट चार है तो simple interest क्या होगा? simple interest हमेशा Compound Interest से कम ही होता है। देखो ये फर्जी ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता था, ये तो पॉसिबल ही नहीं है। simple interest हमेशा Compound Interest से कम ही होगा मेरे प्यारे भाई। और मेरे दोस्तों मैं इतना समझ गया, हल्का सा कम हो गया, बड़ा बेसिक सवाल है। अगर ब्याज की दर आठ परसेंट है तो दो साल का सीआई क्या होगा? आठ और आठ का सक्सी होता है सोलह दशमलव छह चार परसेंट, सोलह पॉइंट छह चार परसेंट होगा, जिसकी वैल्यू सवाल में एक सौ छियासठ पॉइंट चार रुपए दे रखी है। दो साल का simple interest क्या होगा? आठ प्लस आठ सोलह परसेंट, तो सोलह परसेंट की वैल्यू देखो ये दस गुना है ना, दिस इज टेन टाइम्स, तो आल्सो टेन टाइम्स हो जाएगा एक सौ साठ रुपए। ये आंसर है। मेंटली कर सकते थे इस सवाल को, कितना इजी पूछा था ये बताइएगा। बोला है पैंतालीस रुपए पर दो साल के लिए, पहले साल के लिए तीस परसेंट, दूसरे के लिए चालीस परसेंट की दर से चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा बताओ फोर्टी फाइव हंड्रेड पर। अगर ब्याज की दर पहले साल तीस परसेंट है, दूसरे साल चालीस परसेंट है, तो ब्याज मिलेगा कितना? तीस और चालीस का सक्सेसिव, तीस प्लस चालीस प्लस तीस गुणा चालीस बटे सौ, यही होगा ब्याज। ये तो दुर्भाग्य है कि हमें लिख के बताना पड़ता है, आपको दिमाग में करने की आदत डालनी चाहिए। सेवेंटी प्लस बारह एट्टी टू परसेंट, पैंतालीस सौ रुपए का एटी टू परसेंट आपको ब्याज मिलेगा, फोर्टी फाइव हंड्रेड पे एटी टू परसेंट, यानी कि मेरे दोस्तों पैंतालीस सौ का अस्सी परसेंट होता है छत्तीस सौ प्लस नब्बे, छत्तीस सौ नब्बे रुपए। देखो इजी कैलकुलेशन है, सी ऑप्शन वेरी इजी मेरे दोस्तों, कर पाओगे, करना पड़ेगा, ये वाला जवाब दीजिएगा मेरे दोस्तों। आठ नंबर सवाल, केवल जो मैंने आपको आज की क्लास में कंसेप्ट सिखाए हैं आधा घंटे में, उन्हीं पर बेस्ड ये सारे सवाल और ऐसे ढेरों सवाल आपको मिल जाएंगे जो केवल स्टैंडर्ड परसेंटेज की जानकारी से सॉल्व हो जाते हैं। जी सवाल है, एक्स परसेंट ब्याज की दर से दो साल के लिए आठ हजार रुपए की राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज नौ सौ अट्ठासी पॉइंट आठ रुपए एक्स ज्ञात करें। आप एक बात का जवाब दो, एक्स परसेंट ब्याज की दर है, ठीक है, दो साल के लिए है, आठ हजार रुपए पर चक्रवृद्धि ब्याज आपको नौ सौ अट्ठासी पॉइंट आठ मिला, एक्स का मान क्या होगा मेरे प्यारे भाई? एक्स का जो मान होगा, पहले मैंने ऑप्शन देखा, सवाल देखा, ये रहा आंसर, छह परसेंट होगा। जिसने पेन उठा दिया उसका पेन तोड़ दूंगा मैं।
आप कहोगे सर कैसे? बेटा आठ हजार रुपए पर दो साल में जो आपको ब्याज मिला है, दो साल में वो कितना ब्याज मिला है बताओ जरा। नौ सौ अट्ठासी पॉइंट आठ रुपए। आठ हजार रुपए पर नौ सौ अट्ठासी पॉइंट आठ रुपए ब्याज मिला है। ये कितना परसेंट है लगभग? पहले सिखा रहा हूं अप्रोक्स तरीका, कितना परसेंट है? आठ हजार का बारह परसेंट अगर निकाला जाए ना, आठ हजार का बारह परसेंट नौ सौ साठ होता है भाई, दस परसेंट तो आठ सौ होता है, बारह परसेंट नौ सौ साठ, यानी कि बारह परसेंट से हल्का सा ज्यादा ब्याज है, बारह परसेंट से हल्का सा ज्यादा है, क्योंकि आठ हजार का बारह परसेंट नौ सौ साठ है, तेरह परसेंट से तो कम है। तो दो बार आपको सक्सेसिव करना है, ऐसी कौन सी परसेंटेज दिख रही है जिसका दो बार सक्सेसिव करने पर बारह परसेंट से हल्का सा ज्यादा आए? पांच का दो बार सक्सेसिव टेन पॉइंट टू फाइव, सात का दो बार सक्सेसिव चौदह हो जाएगा, आठ का दो बार सक्सेसिव सोलह से ज्यादा, छह और छह का दो बार सक्सेसिव बारह से हल्का सा ज्यादा आएगा। यही आंसर हो सकता है, बात खत्म। और ऐसे ही आपको सवाल को सॉल्व करना है, ये आपको थॉट प्रोसेस डेवलप करना है अपने अंदर। अगर आप इसका एग्जैक्ट सॉल्यूशन भी चाहते हो, डाटा बहुत इजी है, तो आप ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई कि आठ हजार रुपए पर दो साल में, आठ हजार के प्रिंसिपल पर दो साल में आपको कितना Compound Interest मिला? तो आप कहोगे सर नौ सौ अट्ठासी पॉइंट आठ रुपए का मिला। बताओ बेटा परसेंटेज में आपको कितना ब्याज मिला आठ हजार रुपए पर दो साल में? जीरो से एक दशमलव और ये मेरे दोस्तों, तो आप कहोगे सर आठ एक कम आठ, आठ दूनी सोलह है भी, और ये मेरे दोस्तों आठ एक कम आठ बचेगा, और ये आठ दूनी सोलह, और यहाँ पे आठ तिया चौबीस और आठ छिंग अड़तालीस, बारह पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट आपको ब्याज मिला मेरे प्यारे भाई। अगर आपको दो साल में बारह पॉइंट तीन छह परसेंट ब्याज मिला है तो किसका दो बार सक्सेसिव करने पर बारह पॉइंट थ्री छह आएगा? छह का दो बार सक्सेसिव करने पर ही तो आएगा। छह प्लस छह प्लस छह गुणा छह बटे सौ, छह प्लस छह प्लस छह गुणा छह बटे सौ आया ना बारह पॉइंट तीन छह परसेंट। लेकिन इतना करना नहीं है, समझ में आया कि नहीं? अप्रोक्स कैलकुलेशन करो, Compound Interest जिस बच्चे की अप्रोक्स कैलकुलेशन मजेदार है वही सीखेगा। ये बताइएगा क्या आंसर है। Compound Interest जो कि एनुअली कंपाउंड हो रहा है दो साल में इकतालीस सौ अस्सी रुपए है। यदि रेट ऑफ इंटरेस्ट बीस परसेंट पर एनम है, what is the sum? CPO 2022 का सवाल है, प्रिंसिपल आपको निकालना है। ब्याज की दर बीस परसेंट पर एनम है, दो साल है मेरे प्यारे भाई, ये की पॉइंट होते हैं। एनुअली कंपाउंड हो रहा है, दिया क्या है? कंपाउंड टेस्ट दिया है। मोटी मोटी बात देखा करो, मोटी मोटी बात।
बीस परसेंट ब्याज की दर है, दो साल का सीआई होगा, अभी समझाया बीस और बीस का सक्सेसिव चौवालीस परसेंट बच्चा पार्टी है, अभी समझाया था ना, बीस और बीस का सक्सेसिव फोर्टी फोर परसेंट आपको Compound Interest मिलेगा और मिला कितना है फोर वन एट जीरो मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर, आपसे पूछा प्रिंसिपल सौ परसेंट, ठीक है दोस्त, चलिएगा। तो आप जानते हैं मेरे प्यारे भाई ये नौ बार से तो ज्यादा जाएगा, तो ये उत्तर नहीं है, ठीक है भाई। चार अट्ठे बत्तीस, आठ हैंड में आ नहीं सकता, यही आएगा आंसर। बेटा देखो चौवालीस, ये नौ बार से तो ज्यादा ही जा रहा है मेरे दोस्तों, चौवालीस निम्मा से ज्यादा है चार सौ अठारह, दो ऑप्शन हट गए। एंड में आठ नहीं आ सकता, क्यों नहीं आ सकता कि चार अट्ठे बत्तीस दो होता है मेरे प्यारे भाई। अब ये भी नहीं होगा, यही आएगा। पता कैसे, ध्यान से सुनेगा मेरे दोस्तों, अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आप कैलकुलेट भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ये किससे काट लेते हैं, बाईस से, बाईस दूनी चौवालीस, और मेरे प्यारे भाई यहां पे बाईस से कम बाईस, बच कितना जाएगा उन्नीस है भाई। तो ये मेरे दोस्तों वन नाइनटी, तो टू परसेंट वन नाइनटी है, वन परसेंट नाइनटी फाइव है, एक परसेंट पिचानवे आ गया, तो सौ परसेंट कितना आ गया बच्चों पिचानवे, सो नाइनटी फाइव हंड्रेड इसका आंसर हो गया। बात समाप्त। क्लियर है? आसान सी बात है मेरे प्यारे भाई, इजी क्वेश्चन कर पा रहे हैं सभी बच्चे। ये वाला बताइए क्या उत्तर है इस सवाल, ठीक है भाई। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको समझ में आ रहा है सभी बच्चों को, ठीक है भाई। यदि एक राशि पर दो साल के लिए बारह परसेंट ब्याज की दर से चक्रवृद्धि ब्याज three six eight eight point eight रुपए है, तो आपसे पूछा राशि कितनी है, ये आपसे पूछा गया, जवाब दीजिएगा। अगर ब्याज की दर बारह परसेंट पर एनम है तो दो साल में कितना Compound Interest मिलेगा, बारह बारह का सक्सेसिव। बारह का सक्सेसिव क्या होता है, बारह प्लस बारह प्लस बारह गुणा बारह बटे सौ, बारह गुणा बारह एक सौ चौवालीस बटे सौ, वन पॉइंट फोर फोर, यानी कि पच्चीस दशमलव चार चार परसेंट मेरे प्यारे भाई क्या मिलेगा आपको, Compound Interest मिलेगा। इसकी वैल्यू मेरे दोस्तों सवाल में छत्तीस सौ अठासी दशमलव आठ रुपए दे रखी है। आपसे पूछा राशि यानी कि हंड्रेड परसेंट की वैल्यू मेरे दोस्तों आपसे यहां पर पूछी सवाल है, यही ना सवाल है। आप बोलोगे हां जी सर बिल्कुल सही, कोनो प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है भाई। तो ये मेरे प्यारे भाई ध्यान से सुनेगा, कितनी बार मेरे दोस्तों ये जाएगा, चौदह हजार पांच सौ बता रहे, देखो पंद्रह बार तो जाने का कोई मतलब ही नहीं है, एग्जैक्ट डिवाइड हो ही नहीं रहा है मेरे प्यारे भाई, ठीक है भाई।
चार एंड में आ नहीं सकता है भी। देखो चार दूनी आठ, जब ये दो चार दो, अगर यूनिट डिजिट अगर पूरा पूरा डिवाइड होता तो चार दूनी आठ जाता, दो आई नहीं है, दो किसी ऑप्शन के एंड में है ही नहीं, यानी कि पूरा पूरा डिवाइड तो हो ही नहीं रहा, एंड में पांच जरूर आ रहा होगा, यानी कि इन दोनों में से कोई ऑप्शन होगा। देखो 25 का चार गुना सौ होता है, लगभग चार गुना है, तो ये है छत्तीस सौ, छत्तीस सौ का चार गुना होता है चौदह हजार चार सौ, चौदह हजार चार सौ से ज्यादा ही जाएगा मेरे दोस्तों, सौ रुपये अगर ज्यादा भी कर दे मेरे दोस्तों तो चौदह हजार आपका आठ सौ। हालांकि ये थोड़ा कम लेना है, चौदह हजार आठ सौ से ये भी थोड़ा कम करना पड़ेगा, ये उत्तर जाएगा। समझ में आया? देखो आपको ना सोचना, पहले तो मैंने यूनिट डिजिट मैच करने की कोशिश की, यूनिट डिजिट के हिसाब से एंड में आना चाहिए दो, ठीक है भाई, या फिर सात, वो तो कहीं दिख ही ना रहा, यानी कि पूरा तो भाग हुआ नहीं, पूरा भाग न होने का ना दशमलव में गया होगा, एंड में पांच आया होगा, तो भाई ये ऑप्शन तो दो हट गए, अब ये दोनों बचे। अब देखो अगर मैं इसका चार गुना करूं, पच्चीस का चार गुना सौ होता है, हालांकि ये पॉइंट चार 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 की वजह से थोड़ा ज्यादा हो गया, इसका चार गुना करूंगा तो छत्तीस सौ का चार गुना तो चौदह हजार चार सौ हुआ, और ये लगभग भी आपका सौ ही है तो चौदह हजार आठ सौ, ये थोड़ा सा कम करना, उधर भी थोड़ा सा कम करेंगे तो चौदह हजार पांच सौ के नजदीक रहेगा। क्लियर है? अदरवाइज आप पूरा काटा कूटी करो, इतना मेरे पास टाइम है नहीं बच्चों, ना मैं तुमसे करवाना चाहता। सवाल नंबर ग्यारह देखेंगे, बनाओ बच्चों। If the compound interest on a certain sum is चौवन सौ अठारह रुपए, Compound Interest जो है किसी धनराशि पर चौवन सौ अठारह रुपए है, पंद्रह परसेंट पर एनम के हिसाब से दो साल में, आपसे पूछा है सम क्या होगा। देखो यहां भी बच्चों आप पंद्रह पंद्रह का सक्सेसिव लगा सकते हो, मुझे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन ये अकेला तरीका नहीं है मेरे दोस्तों, आप इसको रेशियो से भी बना सकते हैं। मैं आपको एक सवाल करवा देता हूं, पंद्रह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, तीन बटे बीस ही होती है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। ब्याज की दर पंद्रह परसेंट है मेरे प्यारे भाई, दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज चौवन सौ अठारह, आपसे पूछा है मूलधन, दो साल की कहानी है बच्चों। अगर ब्याज की दर तीन बटे बीस है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर होगा तेईस बटे बीस। अगर ब्याज की दर तीन बटे बीस है, इसका मतलब यह है कि बीस रुपए पर एक साल में तीन रुपए ब्याज मिलता है, यानी कि बीस रुपए का प्रिंसिपल एक साल में तेईस बन जाता है। ये एक साल का मल्टीप्लाइंग फैक्टर आ गया। दो साल का कितना होगा मल्टीप्लाइंग फैक्टर, इसका स्क्वायर, यानी कि पांच सौ उनतीस बटे चार सौ, five twenty nine upon चार सौ। आप बोलोगे हाँ जी सर ये भी तरीका है, यानी कि अगर आप चार सौ रुपए इन्वेस्ट करोगे, चार सौ रुपए, तो दो साल बाद वो पांच सौ उनतीस बन जाएंगे अमाउंट। चार सौ का प्रिंसिपल दो साल बाद पांच सौ उनतीस अमाउंट बन जाएगा, तो आपको ब्याज कितना मिलेगा, वन ट्वेंटी नाइन आपको ब्याज मिलेगा। और ब्याज मिला कितना है, चौवन सौ अठारह रुपए आपको ब्याज मिला है।
Five one five four one eight rupees. Clear है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। तो आप मुझे बताइएगा कि कितने गुना है। तो मेरे प्यारे भाई ये बारह चौक अड़तालीस से चार बार चला जाएगा मेरे दोस्तों, है भाई, और नौ दूनी अठारह, फोर्टी टू टाइम्स है मेरे प्यारे भाई, दिस इज एग्जैक्ट, ठीक है ना, बिल्कुल सही बैठ रहा है। एक सौ तीस गुणा चालीस बावन सौ, हाँ जी बिल्कुल बावन सौ के नजदीक भी है, एग्जैक्ट फोर्टी टू टाइम्स है। तो प्रिंसिपल भी चार सौ का फोर्टी टू गुना होगा मेरे दोस्तों, यानी कि सोलह हजार आठ सौ रुपए, डी ऑप्शन। तो ये भी तरीका होता है मेरे दोस्तों, जरूरी नहीं कि आप हर बार इस तरीके से परसेंटेज में खेल करो, आप ये भी कर सकते हैं, डाटा इजी है तो मल्टीप्लाइंग फैक्टर से। ये बताइएगा, सवाल है बच्चों आपके सामने यहां पर ट्वेल्व, मुझे इस सवाल का आंसर आप सभी बच्चों से चाहिए। बच्चों ये जो सवाल है इस साल के जीडी के पेपर में आया है, जबरदस्त क्वेश्चन पूछा गया है। बताओ, कोई पैसा उधार दिया जाता है बीस परसेंट पर एनम के Compound Interest पे, जो कि एनुअली कंपाउंड हो रहा है दो साल में। It would fetch three one three three more interest, इकतीस सौ तैतीस रुपए ज्यादा इंटरेस्ट मिलता अगर इंटरेस्ट हाफ ईयरली कंपाउंड होता, हाफ ईयरली। तो आपसे पूछा है सम क्या है, धनराशि क्या है, करो बच्चों। भाई साहब अगर ब्याज की दर बीस परसेंट है, Compound Interest है मेरे दोस्तों दो साल के लिए, अगर ब्याज वार्षिक रूप से गणना की जाती है, ब्याज एनुअली कंपाउंड करोगे, ब्याज की दर बीस परसेंट है, टाइम दो साल है, एनुअली कंपाउंड करोगे तो कितना ब्याज मिलेगा, बीस और बीस का सक्सेसिव चौवालीस परसेंट ब्याज मिलेगा। बोला अगर हाफ ईयरली कंपाउंड करते, समय आपके पास दो साल है, कितना है दो साल, अगर दो साल का मतलब होता है चौबीस महीने, हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे, हाफ ईयरली का मतलब छह महीने, हर छह महीने कंपाउंड करोगे तो दो साल में छह छह महीने की चार साइकिल बन जाएंगी बच्चों, चार साइकिल। भाई ब्याज अगर एक साल में बीस परसेंट है तो ब्याज छह महीने में दस परसेंट होगा, तो ब्याज हाफ ईयरली कंपाउंड करने पर मिलेगा कितना, दस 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 का चार बार सक्सेसिव। अभी समझा, दस दस का चार बार सक्सेसिव कितना होता है, forty six point four one percent होता है, standard data, you know this. तो फोर्टी फोर परसेंट से forty six point four one percent हो गया मेरे दोस्तों, कितना एक्स्ट्रा two point four one percent आपको एक्स्ट्रा ब्याज मिला, दो दशमलव चार एक प्रतिशत, यही एक्स्ट्रा ब्याज मिला। आप बोलोगे हाँ जी सर। सवाल के अकॉर्डिंग आपको एक्स्ट्रा क्या ब्याज कितना मिला, थ्री वन थ्री थ्री रुपीज, यही आप बोलोगे जी सर। तो भाई आपको यहां से क्या करना है, ये दो जीरो सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी है मेरे प्यार भी, सौ परसेंट की वैल्यू मेरे दोस्तों, ठीक है। तो ये एक बार जाएगा मेरे दोस्तों, दो सौ इकतालीस एकम, फिर एंड में तीन है, फिर तीन बार जाएगा, तो ये उत्तर आना चाहिए तेरह, ठीक है मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, ये आंसर तो नहीं आने वाले।
अगर 241 परसेंट ये है तो आप ध्यान से देखा करो ना कितनी बार जा रहा है। तो देखिए मेरे दोस्तों वन टाइम्स, पहले तो पढ़ा एक ही बार जाएगा, ये उत्तर हट गया, फिर यहां पे थ्री है तो ये तेरह सौ, एक लाख तीस हजार रुपए। बहुत बहुत बढ़िया सवाल है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। मजा आया मेरे दोस्त? आप बोलोगे हाँ जी सर मजा आया है, ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई। करिए, सवाल नंबर है आपके सामने स्टूडेंट बच्चा पार्टी यहां पर थर्टीन, जवाब दीजिएगा, शेयर कर दो सभी बच्चों। यार वीडियो खत्म होने से पहले पांच हजार लाइक हो जाने चाहिए। सेल्फ मेड कहने finally concept king web series का न्यू एपिसोड का प्रीमियर में आप आ, मैं आ पाया, अभी मजा आएगा ना वीडियो। अच्छा भैया मजा लीजिए। ये भी जीडी के पेपर में आया 2022 का, एकदम गोरा सवाल है आपकी तरह, केवल स्टैंडर्ड परसेंटेज से हो जाएंगे। John borrowed some amount of money from a bank at a rate of 10% per annum on compound interest for which the interest is compounded annually. John ने एक बैंक से पैसा उधार लिया, 10% ब्याज की दर है जो कि वार्षिक संयोजित होता है। If he repaid his loan by paying इक्कीस हजार नौ सौ इकसठ पॉइंट पांच रुपए, उसने इतना पैसा जमा करके अपना लोन चुका दिया। कितने साल के एंड में? चार साल के एंड में। तो आपसे पूछा कितना पैसा उसने बोरो किया था, प्रिंसिपल आपसे पूछा है। देखो बच्चों, अगर ब्याज की दर 10% है मेरे प्यारे भाई पर एनम, कंपाउंड एनुअली हो रहा है, तो चार साल में आपको कितना ब्याज मिलेगा? दस दस का चार बार सक्सेस 46.41% मेरे दोस्तों आपको ब्याज मिलेगा। क्लियर है? 100% पे अगर आपको 46.41% ब्याज मिल गया तो अमाउंट क्या आएगा? 100% पे 46.41% ब्याज है तो अमाउंट हो जाएगा 146.41%, 100 में 46.41 जोड़ देंगे तो अमाउंट मेरे दोस्तों, यानी कि आपको अपना कर्जा चुकाने के लिए प्रिंसिपल प्लस ब्याज अमाउंट क्लियर करना पड़ेगा। तो इसी की वैल्यू सवाल में two one nine six one point five rupees दे रखी है मेरे प्यारे भाई, फाइव जीरो। क्लियर है? आपसे पूछा प्रिंसिपल, आपको नहीं लग रहा कि सीधा डेढ़ गुना है? मैंने तो पहले ही देख लिया डेढ़ गुना है। बेटा चौदह, चौदह का मेरे दोस्तों डेढ़ गुना इक्कीस होता है। बच्चों चौसठ, चौसठ का मेरे दोस्तों डेढ़ गुना छियानवे होता है। बच्चों वन, वन का डेढ़ गुना डेढ़ होता है। टुकड़ों में डेढ़ गुना है, टुकड़ों में ऑब्जर्वेशन लगाया करो, पहले अप्रॉक्स मल्टीपल चेक करा करो। यानी कि मेरे प्यारे भाई दिस इज जस्ट 150 टाइम्स। तो एक परसेंट की वैल्यू डेढ़ सौ है, प्रिंसिपल सौ परसेंट, पंद्रह हजार रुपए सवाल का आंसर था। बी ऑप्शन सभी बच्चे कर पा रहे हैं।
सभी बच्चों को मजा आया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। पंद्रह नंबर सवाल, इसको आप ही मुझे लोग सभी कमेंट में करके बता दीजिए, मैं बिल्कुल नहीं बताने वाला इस सवाल को। यह भी इस साल के सीआरपीएफ एचसीएम के पेपर में आया था। फटाफट करिएगा मेरे प्यारे भाई, जल्दी से बना दो इस सवाल को। ऐसा क्वेश्चन हो चुका है, बस मुझे आंसर बता दीजिएगा। 20% ब्याज की दर से दिए जाने पर 1205 रुपए अधिक प्राप्त होगा जब ब्याज दो साल के लिए सालाना देय होने की तुलना में अर्धवार्षिक देय होगा। 1205 रुपए ज्यादा आपको इंटरेस्ट मिलेगा अगर आप हाफ ईयरली मेरे दोस्तों पे करोगे एनुअली के कंपैरिजन में मेरे प्यारे भाई दो साल में। अगर ब्याज की दर 20% है तो दो साल में कितना हो गया ब्याज? 44। लेकिन आप हाफ ईयरली करोगे तो ब्याज होगा 46.41%। हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे दो साल में दस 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 का चार बार सक्सेसिव 46.41%। तो भाई डिफरेंस कितना आएगा? 2.41%। 46.41 और 44 का डिफरेंस 2.41% की वैल्यू 1205 रुपए। कितने गुना है मेरे दोस्तों? बिल्कुल साफ साफ दिख रहा है 500 गुना। एक परसेंट की वैल्यू 500 है, 100% पचास हजार आंसर है इस सवाल का। बिल्कुल अभी थोड़ी देर पहले समझाया था, सभी बच्चों ने कर लिया होगा। ई वाला सवाल आप मुझे करके बताइएगा बच्चों, इस सवाल का क्या आंसर है, बनाओ। Find the compound interest on बीस हजार रुपया फॉर डेढ़ साल at ten percent rate of compound interest compounded half yearly. देखो कीवर्ड्स देखा करो, समय कितना है? डेढ़ साल मतलब 18 महीने। ब्याज की दर कितनी है? 10%। कंपाउंड कैसे कर रहे हो? Half yearly. निकालना क्या है? Compound interest. Find the compound interest. ये मेरे दोस्तों लाइन है। अगर आपके पास डेढ़ साल है, 18 महीने, आप अगर हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे तो डेढ़ साल में छह छह महीने की तीन साइकिल बन जाएंगी, छह छह महीने की तीन साइकिल बनेंगी। ब्याज अगर एक साल में 10% रेट है तो ब्याज छह महीने में 5% होगा, 5%, 5%, 5%। तो आपको Compound Interest कितना मिलेगा बच्चा पार्टी? तो आप कहोगे सर अभी आपने सर हमें समझाया पांच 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 का सक्सेसिव, देखो अभी समझाया था कि नहीं, पांच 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 का सक्सेसिव कितना होता है? पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट। बीस हजार रुपए का पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट मेरे प्यारे भाई आपको ब्याज मिलेगा बीस हजार रुपए का। बात समझे कि नहीं समझे? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल स्टैंडर्ड परसेंटेज है, तो यही आपको कैलकुलेट करना है। तो जस्ट इसका मेरे दोस्तों दुगना करना है। तो भैया पचास एंड में दो छिक्का बारह, दो दो सत्ते चौदह पंद्रह, दो पंजे दस ग्यारह, दो एक कम दो रे three, three one five two point five, three one five two point five rupees इसका आंसर है, बी ऑप्शन। कर पाओगे? आप बोलोगे हाँ जी सर कर पाएंगे, एक पैसे का डाउट नहीं है, केवल सिंपल कैलकुलेशन थी। ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई इस सवाल का क्या आंसर है। ये भी लेटेस्ट सीआरपीएफ एचसीएम के पेपर में आया है, कर दो। चौबीस हजार रुपए पर बारह परसेंट प्रतिवर्ष की दर से डेढ़ साल में चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा? चौबीस हजार रुपए पर बारह परसेंट ब्याज की दर से डेढ़ साल का चक्रवृद्धि ब्याज। अब देखो इस सवाल में क्या है, कंपाउंडेड सेमी एनुअली, यहां पे हिंदी में नहीं लिखा है मेरे दोस्तों, यहां पे हिंदी में लिख लीजिएगा, है ना, अर्धवार्षिक संयोजित है, ब्याज जो है वो अर्धवार्षिक संयोजित है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना, सेमी एनुअली। करिए मेरे दोस्तों, आप बताओ अगर आपके पास डेढ़ साल का समय अठारह महीने, तो छह छह महीने की तीन साइकिल बन जाएंगी। आप बोलोगे हाँ जी सर। ब्याज आप मुझे खुद बताओ कि अगर एक साल में बारह परसेंट ब्याज है एक साल में, तो ब्याज छह महीने में कितना होगा? छह परसेंट। ब्याज छह महीने में छह परसेंट होगा मेरे दोस्तों। तो आपसे पूछा Compound Interest कितना मिलेगा मेरे प्यारे भाई, तो छह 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 का सक्सेसिव मिलेगा। छह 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 का सक्सेसिव कितना होगा मेरे प्यारे भाई? अठारह मेरे दोस्तों। आप बोलोगे जी सर, दो दो की गुणा छत्तीस छत्तीस छत्तीस, एक सौ आठ बटे सौ, वन पॉइंट जीरो एट प्लस तीनों की गुणा दो सौ सोलह बटे दस हजार पॉइंट जीरो टू वन सिक्स। यानी कि मेरे दोस्तों ये जो अप्रोक्स आएगा वो लगभग जो आएगा मेरे प्यारे भाई कितना आएगा, ये लगभग मेरे दोस्तों पॉइंट वन हो गया, यानी कि उन्नीस पॉइंट वन परसेंट के आसपास आपको अप्रोक्स ब्याज मिलेगा, नाइनटीन पॉइंट वन परसेंट। ये बात समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं है। अप्रोक्स नाइनटीन पॉइंट वन परसेंट आपको ब्याज मिलेगा, ठीक है भाई। हालांकि इस बात को आप इग्नोर भी कर सकते हो। तो चौबीस हजार रुपए का मेरे प्यारे भाई आपको कितना ब्याज मिलेगा? नाइनटीन पॉइंट वन परसेंट आपको ब्याज मिलने वाला है। तो परसेंटेज अभी अब ध्यान से सुनिएगा मेरे, चौबीस हजार रुपए का बीस परसेंट होता है अड़तालीस सौ रुपए, तो अड़तालीस सौ रुपए से कम आएगा मेरे प्यारे भाई, ये हट गया।
अब चौबीस हजार रुपए का एक परसेंट दो सौ चालीस, अड़तालीस सौ रुपए से दो सौ चालीस रुपए कम करेंगे तो लगभग लगभग मेरे प्यारे भाई यही आंसर आएगा पैंतालीस सौ साठ। B option should be the answer, approx four five six zero. चौबीस हजार रुपए का बीस परसेंट अड़तालीस सौ होता है, लगभग एक परसेंट कम कर दो तो यही उत्तर आना चाहिए, अप्रोक्स आंसर है, समझे? ठीक है, ये सब आप दिमाग में कर सकते हैं, इसको आप इग्नोर कर दिया करो मेरे प्यारे भाई, बहुत ही आसान तरीका है। आगे चलेंगे, इस सवाल को जरा आप मुझे करके बताइएगा इसका क्या आंसर है, बनाओ फटाफट। The amount of a certain sum in two years at 20% per annum is 7776. Okay, compounded yearly. What will be the amount? Amount कितना होगा सेम सम पर डेढ़ साल में सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट से कंपाउंडेड हाफ ईयरली। एक ही सवाल में मेरे प्यारे भाई दो छोटे छोटे सवालों को यहां पर मिक्स किया गया है। बनाओ, सवाल बोला है दो साल में 20% ब्याज की दर से जो अमाउंट है वो 7776 है जब ब्याज एनुअली कंपाउंड होता है। आप बताइएगा अगर ब्याज की दर 20% है तो दो साल में कितना ब्याज मिलेगा? 44। 20 और 20 का सक्सेस 44% आपको ब्याज मिलेगा। 100% में 44% ब्याज मिलेगा तो अमाउंट कितना हो जाएगा? 144% आपका अमाउंट हो जाएगा। और 144% की वैल्यू सवाल में क्या दी है? 7776 रुपीस दी है मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हाँ जी सर। तो आपसे पूछा है बताओ अमाउंट कितना होगा सेम सम का, इसी सम का मेरे दोस्तों अमाउंट कितना होगा डेढ़ साल 18 महीने में, सेम रेट यानी कि 20% की दर से, लेकिन हाफ ईयरली आप कंपाउंड कर रहे हैं। आप मुझे खुद बताओ कि अगर आप हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे तो डेढ़ साल में छह छह महीने की तीन साइकिल बनेंगी। डेढ़ साल तो 18 महीने होता है, छह छह महीने की तीन साइकिल बनेंगी। ब्याज की दर सेम है यानी कि 20%। अगर 20% एक साल में ब्याज है तो छह महीने में 10% होगा। तो जो ब्याज आपको मिलेगा वो 10 10 10 का सक्सेसिव होगा। 10 10 10 का सक्सेसिव कितना होता है? 33.1%, 33.1%। तो 100% पे 33.1% आपको मेरे दोस्तों क्या मिलेगा? ब्याज। तो अमाउंट कितना आ जाएगा? 133.1% आपका अमाउंट होगा। अमाउंट क्या होता है? Principal plus interest. तो 133.1% की वैल्यू आपको निकालनी है मेरे प्यारे भाई। मैं समझ गया कि ये भी अप्रोक्स कैलकुलेशन है, ठीक है भाई। कितनी बार जाएगा मेरे दोस्तों?
ये पांच बार जाएगा मेरे दोस्तों 720, ठीक है भाई, फिर ये चार बार चला जाएगा एक सौ चौवालीस चौका पांच सौ छिहत्तर, फिफ्टी फोर टाइम्स है। तो 133.1 का मेरे प्यारे भाई आपको कितने गुना करना है, चौवन गुना करना है। तो आंसर तो दशमलव में आना चाहिए, यानी कि जो आंसर है ये अप्रोक्स में है मेरे प्यारे भाई, कि आप यहां पे यूनिट डिजिट लगाने लगो कि चौवन में नौ आ रहा है, नौ का मल्टीपल डिजिटल सम लगाने लगो, गलत हो जाएगा। अप्रोक्स आपको आंसर मेरे दोस्तों चेक करना है, और काफी नजदीक है तो मेरे दोस्तों मल्टीप्लाई के बाद और कोई रास्ता है नहीं। चौवन की गुणा जानते ही, चौवन एकम चौवन है भाई, चार हासिल पांच, चौवन तीन एक सौ बासठ, पांच एक सौ सड़सठ, सात हासिल सोलह, चौवन तीन एक सौ बासठ और सोलह है भाई, एक सौ अठहत्तर आठ हासिल सत्रह, चौवन एकम चौवन और ये सत्रह, seventy one, seven one eight seven point four, seven one eight seven point four यानी कि अप्रोक्स ए इसका आंसर है। समझ में आया कि नहीं आया? आप बोलोगे सर आया, वेरी गुड, ठीक है। तो चौवन का पहाड़ा आप जानते ही हैं। सवाल अगला आपके सामने फेंक के मार रहा हूं, जरा इस सवाल को बताइए। वेरी गुड राहुल गौतम। कितने बालक इस सवाल को करने की ताकत अपने दिमाग में रखते हैं, जरा जवाब दो। ठीक है भाई, बढ़िया बढ़िया, बिल्कुल आपको एग्जाम रिलेवेंट क्वेश्चन करा रहा हूं जो पेपर में आ रहे हैं और जैसे पूछे जाते हैं। ठीक है भाई, पर आप यार वीडियो खत्म होने से पहले पांच छह लाइक पूरे नहीं करवा रहे हो, मेरे मन को तसल्ली नहीं हो रही है, ये गलत बात है। हालांकि 24 घंटे में वीडियो पे दस हजार से ज्यादा लाइव लाइक होते हैं, पर मैं चाहता हूं कि आप वीडियो स्ट्रीम होने से पहले 5000 प्लस लाइक रहें। ये बताइएगा, the difference between the compound interest on a certain sum for डेढ़ साल at a rate of 20% per annum is 1716 when the interest is compounded half yearly and compounded annually, the sum is। बोला है Compound Interest का मेरे दोस्तों जो डिफरेंस है सर्टेन सम ऑफ मनी पर डेढ़ साल में, कितने साल में? डेढ़ साल, 18 महीने में 20% पर एनम के रेट से 1716 रुपए, जब इंटरेस्ट हाफ ईयरली होता है और जब एनुअली होता है मेरे प्यारे भाई, सम बताओ क्या है। प्यारे भाई ये बताओ, अगर आपके पास डेढ़ साल का समय है, यानी कि आपके पास पूरे 18 महीने हैं, अगर आप हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे, हाफ ईयरली, तो 6 महीने की 3 साइकिल बनेंगी, एक साल में 20% ब्याज है तो ब्याज 6 महीने में 10% होगा, 10% होगा, 10% होगा, 10 10 का 3 बार सक्सेसिव 33.1% आपको ब्याज मिलेगा अगर आप हाफ ईयरली कंपाउंड करोगे। लेकिन अगर आप एनुअली कंपाउंड करने पे उतर गए, वार्षिक संयोजित करने लग गए, तो डेढ़ साल आपके पास टाइम है, डेढ़ साल का टाइम आपके पास है, एक साल तो पूरा हो जाएगा।
लेकिन एक साल की साइकिल पूरी हो जाएगी बट आधा साल आपका फंस गया। ब्याज एक साल में मेरे दोस्तों 20% है तो ब्याज आधे साल में 10% होगा, तो ब्याज मिलेगा कितना? 20 और 10 का सक्सेसिव, 20 और 10 का सक्सेसिव, 20 प्लस 10 प्लस 20 गुणा 10 बटे 100, x plus y plus x y बटे 100, तो 20 और 10 30 प्लस 2 यानी कि 32% आपको मेरे दोस्तों ब्याज मिलेगा। मेरे प्यारे भाई सवाल में जो दिया इन दोनों का डिफरेंस दिया है, इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो 1.1% का आएगा। मेंटली करना था ये। इसकी वैल्यू सवाल में 1716 रुपए दी है मेरे प्यारे भाई, 1716 रुपया। तो आपसे पूछा है राशि यानी कि 100% की वैल्यू मेरे प्यारे भाई पूछी है। दशमलव हटाओगे तो जीरो ना आएगी। 11 से मेरे दोस्तों एकम पांच छह, एक परसेंट पंद्रह सौ साठ, सौ परसेंट ये आ गया। क्लियर? बोलो बात समझे? आप बोलोगे जी सर ये तो बड़ा ही मजेदार सवाल है, मौज आ गई इस सवाल में। तो अगला फेंक के आपके सामने मारता हूं जी। ये सवाल भी ऐसा ही है, 20 नंबर, ठीक है, इसको आप खुद से करिएगा। 20 नंबर को मैं शीट में डलवा दूंगा, अलग वैरायटी लेंगे। ये बताइएगा मेरे दोस्तों 21 नंबर सवाल बनाओ, इसका क्या आंसर है बच्चों? The interest on a certain sum at 16% per annum after 1 year is 2496 when interest is compounded half yearly. What the simple interest on same sum at rate at same rate in two is to one by three years? बताइए जल्दी से इस सवाल का क्या आंसर है, कौन करेगा? देखो आपको ना क्या करना है, simple interest निकालना है, कितने सालों का, दो सही एक बटे तीन साल का। दो सही एक बटे तीन का मतलब होता है दो तीन छह एक सात बटे तीन साल का। सात बटे तीन में आ रहा है सात, सात का मल्टीपल आएगा, सात से नहीं कट रहा, ये सात से नहीं कट रहा मेरे दोस्तों, ये भी नहीं कट रहा, ये उत्तर आ जाएगा। तो अगर कोई बालक समझदार है तो केवल इस तरीके से सॉल्व करेगा, पूरा बनाएगा ही नहीं। बट अगर आपको सवाल सॉल्व करना ही है तो आपको देखो दो छोटे छोटे सवाल मर जाएं। बोला है किसी राशि पर एक साल के बाद 16% की दर से ब्याज इतना है 2496, जब ब्याज सेमी एनुअली कंपाउंड हो रहा है। अगर समय एक साल है मेरे दोस्तों, सेमी एनुअली कंपाउंड करोगे तो छह छह महीने की दो साइकिल बनेंगी। ब्याज एक साल में 16% है तो ब्याज छह महीने में 8% होगा बच्चों। तो 8 और 8 का सक्सेसिव कितना होता है, 16.64% आपको ब्याज मिलेगा। जबकि आपको ब्याज मिला कितना है, 2496 रुपए मेरे दोस्तों ब्याज मिला है। क्लियर? आप बोलोगे जी सर ये दशमलव से यहां पे दो जीरो आएंगी। मैं सीधा सीधा कह सकता हूं मेरे प्यारे भाई कि ये जो है बिल्कुल इसका डेढ़ गुना है, है ना। सोलह सौ का डेढ़ गुना चौबीस सौ, चौसठ का डेढ़ गुना छियानवे, यानी कि एक परसेंट की वैल्यू एक सौ पचास है। तो सौ परसेंट कितना आ गया मेरे दोस्तों, पंद्रह हजार रुपए। तो जो आपका बच्चों प्रिंसिपल है वो पंद्रह हजार रुपए आ गया। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर, लेकिन सवाल में पूछा क्या है, simple interest. तो पंद्रह हजार रुपए पर एक साल का simple interest सोलह परसेंट है। आपसे पूछा दो सही एक बटे तीन साल का, दो सही एक बटे तीन का मतलब सात बटे तीन साल का simple interest आपसे पूछा है। तो परसेंटेज से बच्चों दो जीरो और ये तीन से मेरे दोस्तों डेढ़ सौ पचास, पचास गुणा सोलह आठ सौ गुणा सात छप्पन सौ रुपये आ गया। ये इसका सॉल्यूशन है, लेकिन इतना करने की जरूरत आपको कतई भी नहीं है। मैं आगे की तरफ चलूंगा प्यारे भाई, इस सवाल का आंसर क्या होगा बताइएगा बच्चों। बाईस नंबर आपके सामने क्वेश्चन है, करो। जबरदस्त सवाल है मेरे प्यारे भाई जी। The compound interest on a sum of बारह हजार रुपए at a rate of X percent per annum for डेढ़ साल इज अड़तीस सौ चालीस रुपए। बोला है बारह हजार रुपए की धनराशि पर एक्स परसेंट ब्याज की दर से डेढ़ साल का जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो अड़तीस सौ चालीस रुपए है। ब्याज जो है वो एनुअली कंपाउंड है, वार्षिक संयोजित है। समान राशि यानी कि बारह हजार पर समान रेट से समान टाइम के लिए, अरे कितना समान लगा ससुरा, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा यदि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित है, सेमी एनुअली कंपाउंड है। तो भाई ये सवाल तो बच्चों तभी सॉल्व होगा जब x का मान पता चले। तो जिंदगी का मकसद है x का मान पता लगाना। करो बच्चों जवाब दो। हाँ एएस कार्टून्स, ठीक है भाई। अब आप मुझे खुद इस बात का जवाब दीजिएगा कि बारह हजार रुपए पर, देखो समय है डेढ़ साल, डेढ़ साल का मतलब होता है एक साल और आधा साल, यही तो मतलब हुआ। आपको ब्याज मिला बारह हजार रुपए पर अड़तीस सौ चालीस रुपए। कितना परसेंट ब्याज आपको मिला मेरे दोस्तों? अगर किसी आदमी को बारह हजार रुपए पर अड़तीस सौ चालीस रुपए ब्याज मिलता है तो परसेंटेज में कितना, इंटू हंड्रेड परसेंट, तो बारह तिया छत्तीस और बारह दूनी चौबीस, थर्टी टू परसेंट आपको ब्याज मिला। तो एक यानी कि आपको डेढ़ साल में बत्तीस परसेंट ब्याज मिला, एनुअली कंपाउंड हो रहा है। तो एक साल की पूरी साइकिल है, फिर आधे साल की। तो आप मुझे बताओ एक्स का मान क्या है भाई? एक साल में तो एक्स परसेंट है, आधे साल में क्या होगा, एक्स बटे दो परसेंट, यानी कि एक्स और एक्स बटे दो का सक्सेसिव बत्तीस आना चाहिए। एक्स और एक्स बटे दो का सक्सेसिव बत्तीस। तो क्या आपकी बुद्धि इतना काम करती है कि आप मुझे यह बता पाओ कि एक्स की वैल्यू क्या होगी? एक्स और एक्स बटे दो का सक्सेसिव करके अगर बत्तीस आ रहा है, what the value of x? बहुत ज्यादा तो हो नहीं सकता, दस बीस रुपए से ज्यादा नहीं है एक्स।
20 पकड़ लिया सभी बच्चों ने, 20। X का मान मेरे दोस्तों 20 होगा। 20 और 10 का सक्सेसिव करेंगे 32 आता है, 20 प्लस 10 30 और 20 गुणा 10 बटे सौ बत्तीस परसेंट, यानी कि x की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों वो 20 है। तो ये इस सवाल में बहुत ही बेहतरीन लॉजिक था मेरे प्यारे भाई, जो लॉजिक पकड़ पाएगा वही कर पाएगा। तो x का मान प्यारे दोस्तों पहले आपने यहां से 20 निकाला। उसके बाद अगला सवाल है, बोला है बारह हजार रुपए की धनराशि पर सेम टाइम का सेम रेट से Compound Interest बताओ अगर हम एनुअली कंपाउंड करेंगे। भाई टाइम डेढ़ साल है, टाइम डेढ़ साल है, अगर आप सेमी एनुअली कंपाउंड करोगे हर छह महीने में मेरे दोस्तों कंपाउंड करोगे तो ये होगा तीन साइकिल बनेंगी। रेट भी सेम है, अगर रेट मैंने निकाल लिया एक्स बीस है तो छह महीने में कितना होगा मेरे दोस्तों दस परसेंट, दस परसेंट, दस परसेंट। तो ब्याज जो आपको मिलेगा दस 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 का सक्सेसिव मिलेगा। और दस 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 का सक्सेसिव होता क्या बच्चों, बारह हजार रुपए का तैतीस दशमलव एक परसेंट मेरे दोस्तों आपको ब्याज मिलेगा बारह हजार का, थर्टी थ्री पॉइंट वन परसेंट। समझ में आया बच्चों? एंड में मेरे प्यारे बेटे टू आएगा क्योंकि दशमलव आना नहीं है, परसेंटेज से दो जीरो और दशमलव से ये जीरो, एंड में टू आएगा। तो ये ऑप्शन इस सवाल का आंसर है ए। जबरदस्त बच्चों ये सवाल था, ठीक है भाई। लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा मेरे प्यारे भाई, और 26 मेरे दोस्तों, तीन चार सवाल मैं आपको आपकी प्रैक्टिस के लिए भी इसमें डालूंगा शीट में। जरा इस सवाल का जवाब आप मुझे करके बताइएगा, कौन बालक इस सवाल को करेगा। बनाओ, सवाल बहुत शानदार है। बोला है चक्रवृद्धि ब्याज जब पांच मासिक चक्रवृद्धि होती है मेरे प्यारे भाई, फाइव मंथली कंपाउंड होता है बारह परसेंट ब्याज की दर से, एक सही एक बटे चार साल के लिए पी रुपए की राशि पर साधारण ब्याज के बीच क्या अंतर है? What are the difference between the compound interest when the interest is compounded five monthly and the simple interest on a sum of P रुपए? P रुपए है, समय एक सही एक बटे चार साल है, एक साल मतलब बारह महीने, एक बटे चार साल मतलब तीन महीने, यानी कि पंद्रह महीने समय है, ब्याज की दर बारह परसेंट पर एनम है। सीआई और एसआई का डिफरेंस आपको बताना है दोस्तों, लॉजिकली सुनेगा। अगर आपके पास पंद्रह महीने का टाइम है, पंद्रह महीने का, आप पांच मंथली कंपाउंड कर रहे हो तो पांच पांच महीने की तीन साइकिल बनेंगी। बोलो, पंद्रह महीने अगर आपके पास समय है और आप पांच मंथली कंपाउंड कर रहे हो तो पांच महीने पांच महीने पांच महीने की तीन साइकिल बनेंगी। ब्याज अगर एक साल में बारह परसेंट है तो ब्याज पांच महीने में कितना होगा? पांच परसेंट, पांच परसेंट, पांच परसेंट। तो ये आपको Compound Interest मिलेगा। लेकिन आपसे ये नहीं पूछा, Compound Interest और simple interest का डिफरेंस पूछा है। Compound Interest तो पांच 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 का सक्सेस पंद्रह दशमलव सात छह दो पांच परसेंट होता है, आज ही समझाया। लेकिन Compound Interest और simple interest का डिफरेंस कितना आएगा? Point seven six two five percent. Standard percentage है, पांच और दस के अलावा और कुछ होता ही नहीं है, याद करो। ये आपको सीआईएसआई का डिफरेंस मिलेगा प्रिंसिपल का, डायरेक्ट आ गया। लेकिन ऑप्शन जो दे रखे फ्रैक्शन की फॉर्म में दे रखे, अब इसको देखो, ऐसा नहीं कि आप इसमें टाइम वेस्ट करो। ये जो है अप्रोक्स पॉइंट सेवन है, पॉइंट सेवन, ये तो मेरे दोस्तों सेवन नहीं जाएगा, ना ही मेरे दोस्तों छह बार, ये अकेला है जो आठ सत्ते छप्पन सेवन जाएगा, यही आंसर होना चाहिए, ये भी नहीं जाएगा। बात समाप्त। आपको इस तरीके से ये सवाल ऐसा नहीं, सवाल अलग सा है बस, ठीक है ना भाई। यहां पे वेरिएबल में जब दे देता है तो बच्चे उसको देख के डर जाते हैं, जबकि डरने की जरूरत है ही नहीं। क्लियर है? विशाल कुमार केवट कह रहे हैं सर अगर सोलह परसेंट होता तो सोलह परसेंट स्टैंडर्ड परसेंटेज नहीं, उस पर इतना बड़ा सवाल नहीं पूछेगा। अगर ऐसा कुछ पूछेगा तो स्टैंडर्ड पे ही पूछेगा। बस आपको ये याद रखना है जो मैंने आपको लिखाया है कि भाई पांच दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस की कहानी। अब देखो यहां पे साफ साफ लिखा हुआ तीन साल की सीएसआई का डिफरेंस। जिस बच्चे ने इस किताब से ये वाली स्लाइड पढ़ ली है उसको दिक्कत ही नहीं होगी मेरे दोस्तों, सीधा याद है। दस परसेंट का स्टैंडर्ड रेट सीधा लिखा हुआ है, बीस परसेंट का सीधा लिखा हुआ है, तो इससे आपका समय बचता है। और आज की क्लास में मैंने आपको यही समझाया कि चाहे दो साल की कहानी हो चाहे तीन साल की कहानी हो, स्टैंडर्ड परसेंटेज पे सवाल आएगा तो आप उसको कैसे जल्दी करोगे। ठीक है भाई, ठीक है। तो आज की क्लास में हमने पच्चीस क्वेश्चन करे। अगर आपको समझ में आया है तो कमेंट में वीडियो की अपनी प्रतिक्रिया जरूर छोड़ें, लाइक करें, शेयर करें मेरे प्यारे भाई। और अगली क्लास में आप कौन सा चैप्टर पढ़ना चाहते हैं ये भी बताएं, ठीक है। चलिए धन्यवाद भाई, बाय।